Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं Anisha, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूं class 12 की जो आपकी kaleidoscope बुक है उसका न्यू चैप्टर, एंड चैप्टर है आपका चैप्टर नंबर 3 film making, आपके Non Fiction सेक्शन में से। So let's begin with our chapter. So chapter start करने से पहले हम ऑथर के बारे में पढ़ लेते हैं कि who is our author. तो जो मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे आप ये पिक्चर देख रहे हैं ये है इंगमार बर्गमन की, जो कि इस चैप्टर के ऑथर हैं। Let's read about him. Ingmar Bergman is a well-known Swedish director of films noted for their starkness. तो इंगमार बर्गमन कौन है? ये हमारे ऑथर हैं एंड ये एक स्वीडिश डायरेक्टर है। स्वीडन एक जगह है, वहाँ के ये काफ़ी फेमस डायरेक्टर रह चुके हैं और ये काफ़ी ज़्यादा फेमस हैं अपनी पिक्चर्स के लिए, और इनकी जो मूवीज़ होती हैं ये स्टार्कनेस में रहती हैं। Now what do you mean by starkness? Starkness यानी कि वो मूवीज़ जो काफ़ी सिंपल सोबर होती है, ज़्यादा उसमें कोई ताम झाम डेकोरेशन नहीं होता, बट फिर भी बहुत अट्रैक्टिव होती है इनकी movies. Their subtle use of black and white and shades of those extremes of their content and a certain brooding presence that seems to pervade them all. तो कह रहे हैं कि इनकी जो मूवीज़ होती हैं उनमें काफ़ी ब्लैक एंड वाइट शेड्स रहते हैं, काफ़ी ज़्यादा ब्लैक एंड वाइट शेड्स रहते हैं क्योंकि उस वक्त शायद कलर मूवीज़ नहीं चलती होंगी। एंड जो भी इनका कंटेंट है इनकी मूवीज़ का वो कैसा रहता है, वो ब्रूडिंग प्रेजेंस लाता है, seems to pervade them all. All यानी कौन, ये बात हो रही है ऑडियंस की, ओके। तो वो कहते हैं कि जो इनकी मूवीज़ है वो इनकी ऑडियंस को परवेट कर देती है, फिल कर देती है, यानी भर देती है। कैसे? ब्रूडिंग प्रेजेंस है। ब्रूडिंग यानी कि इनकी जो ऑडियंस जब इनकी मूवीज़ देखती है तो बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाती है, क्योंकि हो सकता है वो मूवी में कोई अनफेयर ट्रीटमेंट देख रहे हैं किसी के साथ, या एकदम सैड हो जाती है, बहुत इमोशनल हो जाती है। तो इनकी मूवीज़ काफ़ी ज़्यादा इमोशनल रहती हैं। The list of Bergman films is long. His best known include, तो अब हम वो सारी इनकी जो बेस्ट मूवीज़ हैं उनके बारे में पढ़ेंगे कि कौन सी इनकी बेस्ट मूवीज़ थी और कौन से ईयर में वो मूवीज़ रिलीज़ हुई थी। तो पहली है द सेवेंथ सील जो 1957 में रिलीज़ हुई थी, वाइल्ड स्ट्रॉबेरीज जो 1958 में रिलीज़ हुई थी, द वर्जिन स्प्रिंग जो 1960 में रिलीज़ हुई थी, द साइलेंस जो 1963 में रिलीज़ हुई थी, पर्सोना जो 1967 में रिलीज़ हुई थी, द पैशन ऑफ अन्ना जो 1970 में रिलीज़ हुई थी, and the cries and whispers जो 1973 में रिलीज़ हुई थी। तो ये जो 1973 में रिलीज़ होने वाली क्राइज एंड विस्पर्स हैं ये इनकी लास्ट फिल्म थी कलर में, क्योंकि पहले यूजुअली इनकी मूवीज़ हमेशा ब्लैक एंड वाइट में आती थी और ये इनकी लास्ट कलर में जो मूवी आई थी ये वो है। Though emphasised red in all its shadings. तो इनकी जो ये वाली मूवी थी ये कलर में तो थी बट काफ़ी रेड रेड के जो शेड्स थे वो थे पूरी उनकी मूवी में। So this was all about our author Ingmar Bergman.
Now chapter का एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक ओवरव्यू दे देती हूँ चैप्टर के बारे में कि चैप्टर किस बारे में। जैसे कि चैप्टर का नाम है film making, तो film making यानी पिक्चरें बनाने से रिलेटेड ही है। तो ये जो इंगमार बर्गमन है ये इनके बारे में ही है पूरा चैप्टर। ये बोलते हैं कि मैं प्रॉपर film making के लिए ही बना हूँ, यानी कि मैं एक डायरेक्टर हूँ और मैं मूवीज़ बनाने के लिए ही बना हूँ। इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि कैसे वर्जिन, द वर्जिन स्प्रिंग नाम की मूवी वो बना रहे थे। ये जो मेंशन किया गया है इस मूवी के बारे में, इसी मूवी के बारे में ही हम पढ़ेंगे कि ये जब मूवी वो बना रहे थे स्वीडन नाम की जगह में, वहाँ पर वो देखते हैं कि बहुत ठंड होती है और सारी जो इनकी टीम लगी हुई है मूवी बनाने में बहुत ज़्यादा एफर्ट लगा रही है, लेकिन ठंड बहुत है जिस वजह से बहुत डिफ़िकल्टी हो रही है। तो ये बोलते हैं कि भाई ये मूवी बनाते वक्त हमने देखा आसमान में क्रेन्स, क्रेन्स एक टाइप की बर्ड्स होती है जिसके लॉन्ग लेग्स होते हैं, वो फ्लाई कर रही थी एंड वो इतना ब्यूटीफुल मोमेंट था कि हम लोग अपने इतने डिफिकल्ट काम में सब भूल गए और उन क्रेन्स को देखने लग गए। इस तरीके से इंगमार बताते हैं कि कैसे उनके अंदर film making की इच्छा जागी। तो वो इच्छा बचपन से, इनके चाइल्डहुड से ही जागी। बचपन में उनको एक, उनके पेरेंट्स ने एक प्रोजेक्टर गिफ्ट किया था जिसमें से सिर्फ एक ही मूवी चलती थी एंड वो हमेशा देखते रहते थे, उसी को बार बार देखते रहते थे और बार बार टूटता था, बार बार वो उसकी रिपेयरिंग कराते थे, फिर टूटता था, फिर रिपेयर कराते थे। एक पोजीशन ऐसी आ गई कि वो प्रोजेक्टर मेंड यानी रिपेयर ही नहीं हो सकता था, यानी अल्टीमेटली ख़राब हो गया था। तब जाके उन्होंने उस प्रोजेक्टर को छोड़ा। फिर धीरे धीरे उन्होंने बताया कि कई सारे लोग, सिग्निफिकेंट पीपल यानी इंपॉर्टेंट लोग थे उनके करियर में जिन्होंने उनकी मदद करी अच्छी फिल्म्स बनाने में, film making में उनको हेल्प करी। ऑल्सो उन्होंने क्या किया, उन्होंने रिलीजन, उनके जो फादर थे वो एक रिलीजियस प्रीस्ट थे, तो उन्होंने कई बार रिलीजियस चीज़ों को भी मेंशन किया अपनी मूवीज़ में एंड सो ऑन। तो उन्होंने बताया कि कैसे स्टेप बाय स्टेप आप एक मूवी बनाते हो जो कि ईजी नहीं है, काफ़ी डिफिकल्ट है। उसके बाद एंड में अम्बर्टो इको नाम के एक नॉवेलिस्ट, यानी वो इंसान जो नॉवेल्स लिखा करते हैं, उनका एक छोटे से इंटरव्यू का मेंशन किया हुआ है इस चैप्टर में। तो जो इंटरव्यू है इट्स ऑल अबाउट कि कैसे नॉवेल्स लिखी जाती हैं और फिर उन नॉवेल्स के ऊपर मूवीज़ बनाई जाती है, पिक्चरें बनाई जाती हैं, फिल्म्स प्रोड्यूस करी जाती हैं। So all these things are mentioned in this chapter. Okay, तो अम्बर्टो इको का इंटरव्यू है और जो हमारे ऑथर इंगमार इंगमार बर्गमन है उनके बारे में बताया गया कि कैसे बचपन से लेके आज तक उन्होंने मूवीज़ बनाई और नई नई चीज़ें सीखी, कि कैसे डायलॉग्स लिखे जाते हैं, कैसे रोल्स दिए जाते हैं अलग अलग एक्टर्स एंड एक्ट्रेसेस को, किस तरीके से स्क्रिप्ट राइटिंग करी जाती है, सब कुछ स्टेप बाय स्टेप करते हैं तब जाके एक परफेक्ट मूवी तैयार होती है। Okay, so this was all about the overview of the chapter. Now now let's begin with the proper explanation of chapter.
Okay, during the shooting of the Virgin Spring we were up in the northern province of Dalarna in May and it was early in the morning about half past seven. तो ऑथर कहते हैं कि हम शूटिंग कर रहे थे कौन सी मूवी की, द वर्जिन स्प्रिंग नाम की मूवी की हम शूटिंग कर रहे थे और हम लोग कहाँ थे, डलारना नाम की जगह में थे। अब डलारना कहाँ है, अ प्लेस इन स्वीडन। तो स्वीडन एक कंट्री है, वहीं पर ही ये जगह है डलारना। वहाँ पे हम इस मूवी की शूटिंग कर रहे थे। मई का महीना था, अर्ली इन द मॉर्निंग की, सुबह सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग की शूटिंग हो रही थी और टाइम क्या हो रहा था, हाफ पास्ट सेवन, यानी seven thirty A M, half past seven यानी सुबह के साढ़े सात बज रहे थे जब ये लोग शूटिंग कर रहे थे। The landscape there is rugged and our company was working by a little lake in a forest. तो जो लैंडस्केप था वहाँ पे, जो पहाड़ थे, जो माउंटेन्स थे, वो सब कैसा था वहाँ पे, रग्ड यानी काफ़ी रफ था, खुरदीला खुदरीला था पूरा रास्ता वहाँ पे। और जो इनकी कंपनी, जो इनकी पूरी टीम है जो शूटिंग कर रही थी वहाँ पे और जो पूरी टीम हेल्प कर रही थी पिक्चर बनाने में, they were working by a little lake. पास में एक छोटी सी झील, एक लेक था, उसी के पास में वो लोग काम कर रहे थे। और कहाँ काम कर रहे थे, एक फॉरेस्ट में। तो बेसिकली एक फॉरेस्ट था जहाँ लेक था, उसके पास में शूटिंग चल रही थी। It was very cold, about thirty degrees, तो बहुत ठंड थी और थर्टी डिग्रीज वहाँ पे टेम्परेचर था। And from time to time a few snow, a few snow flakes fell through the grey rain dimmed sky. और हर थोड़ी थोड़ी देर में क्या हो रहा था, स्नो फ्लेक्स यानी कि स्नो गिर रही थी आसमान से। और कैसा आसमान था, ग्रे कलर का, रेन डिम्ड स्काई, मतलब बिल्कुल ग्रे, सुबह सुबह का टाइम था, ठंड का, स्नो का टाइम था और आसमान में ऐसा लग रहा था हल्की बारिश भी हो रही है और हल्की हल्की स्नो फ्लेक्स भी गिर रही हैं। Okay, the company was dressed in a strange variety of clothing, raincoats, oil slickers. तो क्योंकि वहाँ पे हल्की सी बारिश भी हो रही थी, स्नो भी गिर, गिर रही थी और ठंडा मौसम था, तो जो कंपनी थी यानी कि जितने लोग उनके साथ वहाँ काम कर रहे थे शूटिंग में, वो अलग-अलग तरीके के कपड़े पहने हुए थे, जैसे कि रेनकोट्स पहने हुए थे, ऑयल स्लिकर्स, ऑयल स्लिकर्स ये होते हैं, दीज आर ऑयल स्लिकर्स, यानी कि जब इस तरीके से पहनो तो गीले नहीं होते हो आप। Icelandic sweater, Icelandic sweaters jackets जो होते हैं वो पहने हुए थे इन लोगों ने। ओल्ड ब्लैंकेट्स यानी पुराने कंबल ओढ़े हुए थे लोगों ने। कोचमैन कोट्स, कोचमैन कोट्स ये होता है, ये कोचमैन कोट्स होता है, इस कोट को हम कोचमैन कोट कहते हैं। इस तरीके का लोगों ने वहाँ पहन के शूटिंग, शूटिंग करने में हेल्प कर रहे थे। मिडाइवल रोब्स, मिडाइवल यानी मिडिल एज ऑफ हिस्ट्री, पुराने ज़माने में जो लोग रोब्स इस तरीके के लॉन्ग रोब्स पहनते थे, ये सब पहन के लोग वहाँ शूटिंग कर रहे थे। तो इन ड्रेसेस और इन आउटफिट से आप ये इमेजिन कर सकते हैं कि वहाँ कितनी ज़्यादा ठंड एंड स्नो रही होगी और लोगों को बहुत डिफिकल्ट हो रहा था पिक्चर बनाने में और शूटिंग आगे कंडक्ट करने में।
Our men had laid some 90 feet of rusty buckling rail over the difficult terrain to dolly the cameraman on. तो जो इनके मेन थे, जो इनके आदमी थे साथ में काम कर रहे थे, उन्होंने 90 फीट ऊपर, 90 फीट ऊपर की एक रस्टी, रस्टी यानी जंग लगी हुई बकलिंग रेल बनाई थी। यानी इस तरीके से जब शूटिंग होती है तो ये जो, ये जो रेल होती है ऐसी टेरेन थी, और वहाँ पे टेरेन यानी ट्रेन नहीं, टेरेन यानी कि इस तरीके का वहाँ पे, अ, लैंड था, और इन्होंने ना ये, ये एक रेल बनाई हुई थी जिसके ऊपर 90 फीट लंबी डॉली बनाई हुई थी। इस पूरी चीज़ को डॉली बोला था। डॉली यानी कि it refers to a wheeled cart on which a cameraman is mounted for the purpose of camera movement. So एक इस तरीके से डॉली बनाते हैं जिसके ऊपर जो कैमरामैन होता है वो चढ़ा हुआ रहता है एंड पूरी वो क्या करता है, शूटिंग करता है, और कैमरा इस रेल के थ्रू इधर उधर पूरा डिफरेंट डायरेक्शंस में अलग-अलग शॉट्स के लिए मूव करता है। तो इस तरीके का सेटअप उन्होंने वहाँ बर्फ में, स्नो में बनाया हुआ था। We were all helping with the equipment, actors, electricians. तो बता रहे हैं हमारे ऑथर कि हम लोग सबकी हेल्प कर रहे थे, सब एक दूसरे की मिलके हेल्प कर रहे थे, क्योंकि ठंड इतनी थी कि अकेला कोई इंसान अपना काम नहीं कर पा रहा था, सबको मिलके एक दूसरे का काम कराना पड़ रहा था। तो सब लोग इक्विपमेंट यानी अलग-अलग मशीन्स जो कैमराज लगाए थे उसमें एक दूसरे की मदद कर रहे थे, एक्टर्स मदद कर रहे थे, इलेक्ट्रीशियंस हेल्प कर रहे थे, मेकअप मैन जो एक्टर्स एंड एक्ट्रेसेस का मेकअप करते हैं वो एक दूसरे की मदद कर रहे थे, स्क्रिप्ट गर्ल जो लड़की जो पूरी स्क्रिप्ट लिखती कि अब ये होगा मूवी में आगे, अब ये डायलॉग होना है, वो साउंड क्रू जो साउंड क्रू जो साउंड इफेक्ट्स लाने वाले थे मूवी में, सब एक दूसरे की हेल्प कर रहे थे मेनली टू कीप वार्म। तो इसीलिए हेल्प कर रहे थे ताकि ठंड लग रही है एक दूसरे, गर्मी भी बहुत लग रही है, तो ठंड भी बहुत लग रही है, तो फटाफट एक दूसरे की हेल्प करके जल्दी जल्दी खत्म कर रहे थे ताकि फिर वो लोग वार्म अपने रूम में जाके बैठ जाएं। Suddenly someone shouted and pointed towards the sky. Suddenly किसी ने शाउट किया और बोला देखो देखो आसमान में देखो। Then, uh, we saw a crane floating high above the fir trees and then another and then several cranes floating majestically in a circle above us. Cranes क्या होती हैं? ये जो बर्ड आप देख रहे हैं ये क्रेन्स होती हैं। Okay, a kind of bird with long legs, ऐसी बर्ड्स जिसके लंबे लेग्स होते हैं। एंड मेजेस्टिकली का मतलब क्या होता है? इन अ ब्यूटीफुल वे, बहुत सुंदर तरीके से। तो किसी ने बोला देखो आसमान में देखो, और जब सबने देखा तो देखा ये जो क्रेन्स है ये फर ट्री के ऊपर, ऐसा स्नो कवर्ड फर ट्री था, this is the name of a tree, fir tree, इसके ऊपर यहाँ पे इस तरीके से चार क्रेन्स थी और इस तरीके से सर्कल वे में ब्यूटीफुली सर्कल्स ले रही थी, और सब लोग अपना काम छोड़ के उसको देखने लग गए और इतना ब्यूटीफुल वो सीन लग रहा था कि सब ठंड वंड के बारे में भूल गए। We all dropped what we were doing and ran to the top of a nearby hill to see the cranes better. इन सब लोगों ने वो काम छोड़ दिया जो भी ये लोग कर रहे थे। पास ही में एक हिल थी, एक पहाड़ी थी, उस पर और चढ़ के ये लोग खड़े होके देख रहे थे ताकि क्लियरली उनको वो क्रेन्स दिखे।
We stood there for a long time until they turned westward and disappeared over the forest. तो काफ़ी देर ये लोग वहाँ खड़े रहे और उसके बाद वो लोग वेस्ट डायरेक्शन में उड़ के क्रेन्स चले गई। And suddenly I thought this is what it means to make a movie in Sweden. तो सडनली I thought, ये आई कौन है? आई हमारे ऑथर है इंगमार बर्गमैन। वो सोचने लगे सडनली कि बस इसी का मतलब है कि स्वीडन नाम की जगह में शूटिंग करने का, यानी कि स्वीडन जैसी ब्यूटीफुल जगह में जब भी आप शूटिंग करो ठंड तो लगेगी, लेकिन ब्यूटीफुल इतनी सारी इस तरीके की नेचुरल चीज़ें देखने को मिलेंगी कि आप सब अपनी गर्मी, अपनी ठंड और तकलीफें, प्रॉब्लम्स भूल जाओगे। This is what can happen. This is how we work together with our old equipment and little money. And this is how we can suddenly drop everything for love of four cranes floating above the treetops. तो ऑथर सोचते हैं कि ऐसा ही होता है कि जब हम काम करते हैं सब लोग साथ में अपने ओल्ड इक्विपमेंट, यानी पुरानी मशीन्स लगी हुई थी वहाँ पे शूटिंग के दौरान, और थोड़ा ही पैसा था उनके पास, उस थोड़े से ही पैसों में उनको अपनी मूवी भी कंप्लीट करनी थी। तो ऑथर कहते हैं ऐसे ही होता है जब पुरानी मशीन होती है, थोड़ा कम पैसा होता है, लेकिन हम सडनली सब कुछ छोड़ जा देते हैं, ठंड को भूल जाते हैं, अपनी प्रॉब्लम्स को भूल जाते हैं, और हमारा वो हम देखने किसको लगे उन फोर क्रेन्स को जो स्काई में ट्री टॉप यानी ट्री के टॉप पे ऊपर इस तरीके से सबसे ऊपर फ्लोट कर रही थी, यानी आसमान में गोल गोल चक्कर लगा रही थी, और उनको देखने लग गए हम लोग। तो हम ब्यूटीफुल चीज़ों के सामने, नेचुरल ब्यूटी के सामने ये सारी तकलीफें भूल जाते हैं, ऐसा ऑथर ने सोचा। चाइल्डहुड फोरटेल्स फ्यूचर। अब आपकी, आपके चैप्टर का एक न्यू पार्ट आता है जिसका नाम है चाइल्डहुड फोरटेल्स फ्यूचर। इसका मतलब होता है एक बच्चे का जो बचपना जब हम देखते हैं तो उसके बचपना देख के हम फोरटेल कर सकते हैं, यानी बता सकते हैं कि उसका फ्यूचर यानी उसका आने वाला भविष्य कैसा होगा। वो हिंदी में एक सेइंग है ना कि, अ, पूत के पैर पालने में ही दिख जाते हैं, यानी कि एक छोटा बच्चा जो होता है उस जब वो बचपन में ही अलग-अलग चीज़ें करता है, खेल कूद मस्ती करता है, या अगर वो पेंटिंग में बहुत ज़्यादा अच्छा है या आर्ट में बहुत ज़्यादा अच्छा है, तो हम क्या कहते हैं, अरे बड़ा होकर बहुत अच्छा आर्टिस्ट बन सकता है, या ये एक्टिंग अच्छी कर रहा है तो बड़ा होकर तो ये एक्टर बनेगा। तो बच्चे का बचपना और उसकी बचपन की एक्टिविटीज़ देख के हम ये मेकआउट कर सकते हैं कि उसका फ्यूचर कैसा रहेगा। तो अब यहाँ किसके बचपन की बात हो रही है? अब यहाँ पे बचपन की बात हो रही है हमारे ऑथर की, जो हमारा ऑथर है उसके बचपन की बात हो रही है, और हम देखेंगे कि किस तरीके से उसके बचपन की एक्टिविटीज़ इस पिक्चर एंड मूवी से ही रिलेटेड थी, तभी जाके वो क्या बने, वो एक फिल्म डायरेक्टर बने। My association with film goes back to the world of childhood. तो ऑथर कहते हैं कि जो मेरा एसोसिएशन है, जो मेरा लगाव और जो मैं जुड़ा हुआ हूँ पिक्चरों से, वो मेरे बचपन का, बचपन से ही सब शुरू हो चुका था। My grandmother had a very large old apartment in Uppsala. तो कहते हैं कि मेरी जो दादी थी उनका बहुत बड़ा इस तरीके का एक अपार्टमेंट था उपसला नाम की जगह में। It's Uppsala is also a place in Sweden, Sweden में ही ये जगह थी।
I used to sit under the dining table there, listening to the sunshine which came in through the gigantic windows. तो ऑथर कहते हैं कि मैं वहीं डाइनिंग टेबल पे इस तरह से बैठा रहता था और जो बड़ी बड़ी विंडोज़ थी अंदर सनलाइट आती थी और मैं उन सनलाइट को क्या करता था, लिसन करता था, यानी सुनता था। अब आप बोलेंगे कि मैम सनलाइट तो फील करी जा सकती है, देखी जा सकती है, कोई सुन कैसे सकता है सनलाइट को? तो बेसिकली ऑथर, ऑथर की इमेजिनेशन और जो फीलिंग थी उस सनलाइट को देखिए, यानी कि जब सन धीरे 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 रिवॉल्व करता है पूरे दिन में तो मूव करता है, तो बेसिकली वो सनलाइट भी साथ में उधर उधर जा रही है, तो वो उस मोमेंट को क्या करते हैं, फील करते हैं और कहते हैं कि मुझे, मैं सनलाइट सुन सकता हूँ, सनशाइन मैं फील नहीं बल्कि सुन सकता हूँ। The cathedral bells went ding dong and the sunlight moved about and sounded in a special way. अब कैथीड्रल क्या होता है, जो बड़ी बड़ी चर्चेज होती हैं क्रिश्चियंस की, वो कैथीड्रल होती है। तो ऑथर कहते हैं कि मुझे ना बड़ी बड़ी चर्चेज की जो बेल्स होती हैं वो डिंग डोंग डिंग डोंग करते सुनाई दे रही थी और जैसे जैसे सनलाइट मूव हो रही थी it sounded in a special way. तो ऐसा लग रहा था कि सनलाइट मूव हो रही है, मुझे सनलाइट सुनाई दे रही है मूव होते हुए, क्योंकि सन मूव होता है तो साथ में सनलाइट भी अपने डायरेक्शंस चेंज करती है। तो ये सब इमेजिनेशंस थी पोएट की, हमारे ऑथर की, sorry. One day when winter was giving way to spring and I was 5 years old, a piano was being played in the next apartment. तो ऑथर कहते हैं एक दिन, uh, winter was, uh, giving way to spring, यानी सर्दियों के मौसम के बाद स्प्रिंग सीजन ही आने वाला था, मैं यहीं बैठा था और मैं उस वक्त 5 साल का था, 5 इयर्स का था मैं, और मैंने सुना कि पास ही में एक दूसरा अपार्टमेंट है, वहाँ से मुझे पियानो की आवाज़ आ रही, कोई पियानो बजा रहा था। तो ऑथर कहते हैं कि मुझे तो ये पियानो की आवाज़ भाई बहुत अच्छी लग रही थी। It played waltzes, nothing but waltzes. तो ऑथर कहते हैं कि वो जो पियानो है उसमें जो साउंड आ रहा था वो सिर्फ वॉल्ट्सेस का आ रहा था, वो पियानो कुछ नहीं बजा रहा था, सिर्फ वॉल्ट्सेस बजा रहा था ना। What is a waltzes? It's a ballroom dance music, यानी कि जब बॉलरूम में वो कपल डांस होता है और सब लोग वो डांस करते हैं तो उस टाइम जो म्यूजिक बजता है वो कहते हैं वो पियानो में से वैसे म्यूजिक की आवाज़ आ रही थी। On the wall hung a large picture of Venice. तो ऑथर कहते हैं जिस अपा-, अ, जिस अपनी दादी के ग्रैंड मदर के मैं घर में वहाँ बैठा था अपार्टमेंट में, वहाँ वॉल पे एक वेनिस की पिक्चर थी। वेनिस यानी इस तरीके से, Venice is a place in Italy, a city in Italy, एक शहर इटली में वेनिस जो इस तरीके से दिखता है। तो कहता है इस तरीके की एक पेंटिंग लगी हुई थी मेरी ग्रैंड मदर के उधर लिविंग रूम में। As the sunlight moved across the picture, the water in the canal began to flow. The pigeons flew up from the square. People talked and gesticulated. तो ऑथर कहते हैं जैसे ही सनलाइट धीरे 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 मूव होते हुए इस पिक्चर पे पड़ी तो ऐसा लग रहा था कि जी इस जो कनाल में जो पानी है ये मूव कर रहा है, और ऐसा लग रहा था कि जो पीजन्स उड़ रही हैं ये मतलब सिर्फ खड़ी नहीं हुई है, वाकई में उड़ रही हैं उस पिक्चर में। और जितने भी लोग यहाँ खड़े हुए थे उस पिक्चर में वो कह रहे, वो कह रहा था, वो ऐसा लग रहा था आपस में बात कर रहे हैं, और बात कैसे कर रहे हैं, They are gesticulated, यानी कि use gestures instead of speaking, यानी कि ऐसा लग रहा है कि बात कर रहे हैं वो लोग आपस में, उनकी आवाज़ नहीं आ रही है और वो लोग जेस्टिकुलेट कर रहे हैं, यानी जेस्चर्स में, अपने इशारों में बात कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें ऑथर कहाँ पे, अ, अ, फील कर रहे थे और इमेजिन कर रहे थे, इस पेंटिंग में ही वो इमेजिन कर रहे थे। Bells sounded, not those of Uppsala cathedral but from the picture itself. तो ऑथर कहते हैं मुझे बेल्स की भी आवाज़ आ रही थी जो चर्च में से आती है, लेकिन पास में जो कैथीड्रल था वहाँ से नहीं, यहाँ पे जो कैथीड्रल था, यहाँ पे जो चर्च थी पिक्चर के अंदर, उसके अंदर से मुझे बेल्स की आवाज़ सुनाई दे रही थी। And the piano music also came from the remarkable picture of Venice. Remarkable का मतलब एक्स्ट्राऑर्डिनरी, बिल्कुल बेहतरीन। तो ऑथर कहते हैं कि जो पियानो की भी मुझे आज आवाज़ आ रही थी, वो भी मुझे कहाँ से आवाज़ आ रही थी, ये वेनिस की पिक्चर में से, कि ऐसा लग रहा है वो पियानो की आवाज़ इस पिक्चर में से ही आ रही है। तो ऑथर एक पिक्चर, एक पेंटिंग को देख के ये सारी चीज़ें इमेजिन करते हैं जब एक सनलाइट इस पिक्चर पर पड़ती है। A child who is born and brought up in a vicarage acquires an early familiarity with life and death behind the scenes. और भी इसके अलावा ऑथर अपने बचपन की बातें बताते हैं कि वो किस फैमिली से बिलोंग करते हैं। तो ऑथर कहते हैं कि एक बच्चा जो एक विकरेज फैमिली में बड़ा हुआ है, विकरेज यानी a house where religious people live, ऐसा घर जहाँ पे बहुत ज़्यादा रिलीजियस लोग रहते हैं। तो कहते हैं कि मैं एक विकरेज फैमिली से ही बिलोंग करता था और मैं अपनी लाइफ में बहुत जल्दी यानी बचपन में ही मुझे सब लाइफ और डेथ के बारे में पता चल गया था, क्योंकि इनके जो फादर थे वो चर्च में एक तरीके के प्रीस्ट थे, ठीक है, पुजारी टाइप थे। तो ये बोलते हैं कि मेरे फादर लोगों की डेथ सेरेमनी, मैरिज सेरेमनीज ये सब कंडक्ट करते थे, तो मैं अपनी लाइफ में बहुत जल्दी ही जीवन, मृत्यु, इन सब के बारे में मुझे नॉलेज आ गया था। फादर परफॉर्म फ्यूनरल्स, तो बताते हैं मेरे फादर क्या करते हैं, उसके फादर फ्यूनरल्स यानी लोगों की डेथ सेरेमनीज परफॉर्म करने का उनका काम था, मैरिजेस लोगों की शादियां भी करवाते थे चर्च में वो। Baptisms, now what is a baptism? Baptism क्या होता है, एक रिलीजियस सेरेमनी होती है for young children accompanied by name given. क्या होता है जब छोटे बच्चे पैदा होते हैं क्रिश्चियंस में तो उनको इस तरीके से ले जाया जाता है चर्च में, और जो फादर होते हैं, जो प्रीस्ट होते हैं वहाँ पे, उनको वहाँ पे नहलाते हैं उस होली वाटर से, और फिर साथ में उनको बोलते हैं कि अब आप बहुत ज़्यादा प्योर हो गया ये बच्चा और इसको एक न्यू नाम यानी नामकरण सेरेमनी जैसे हिंदुओं में होता है इस तरीके से। तो ये जो बैप्टिज्म सेरेमनीज होती हैं ये भी उसके फादर, जो हमारे ऑथर के फादर हैं, वो परफॉर्म किया करते थे। Gave advice and prepared sermons, लोगों को एडवाइस देते थे कि अच्छी बातें बताते थे कि ऐसा नहीं ऐसा करिए आप, और क्या प्रिपेयर करते थे, सरमन्स यानी कि, अ, रिलीजियस ज्ञान, सत्संग जैसे हम जिसको बोलते हैं, तो क्रिश्चियंस के ज्ञान की बातें ऐसे लोगों को बैठ के सुनाया करते थे। तो ये जॉब था हमारे ऑथर के फादर का।
The devil was an early acquaintance and in the child's mind there was a need to personify him. Devil यानी कि राक्षस, जैसे बोलते हैं ना एक भगवान होता है, एक राक्षस होता है, एक अच्छे इंसान होते हैं, एक बुरे इंसान होते हैं। तो ऑथर कहते हैं कि डेविल मेरी लाइफ में एक अर्ली एक्वेंटेंस बन गया था, यानी कि एक अर्ली फ्रेंड बन गया था। इसका मतलब ये है कि मैंने बहुत ही बचपन में अच्छे इंसान, बुरे इंसान, हीरो, विलन, अच्छा इंसान और डेविल, भगवान, राक्षस, इन सब के जो डिफरेंसेस होते हैं बहुत जल्दी मेरी लाइफ में समझो ये लोग मेरे फ्रेंड्स बन गए थे, यानी इनके बारे में मुझे नॉलेज मिल गई थी। और बोलते हैं कि एक बच्चे के माइंड में, इन अ चाइल्ड्स माइंड, बोलते हैं अब बस इतनी की ही ज़रूरत थी कि इन सब चीज़ों को वो पर्सोनिफाई कर पाए, यानी to represent in a human form, to represent in a human form, यानी कि अगर फॉर एग्जांपल हम किसी बच्चे को बोलते हैं कि अरे राक्षस होता है, डेविल होता है, तो वो क्या करता है, वो इमेजिन करने लगता है कि कैसा दिखता है राक्षस, डेविल कैसा होता है। तो एग्जैक्टली वही बात होती है जो हम हमारे ऑथर कह रहे हैं यहाँ पे। वो कह रहे हैं कि ये सारी चीज़ें बचपन में ही मैंने सीख ली थी, डेविल, हीरो, एक्टर, राक्षस, अच्छा इंसान, बुरा इंसान। तो अब एक बच्चे के दिमाग में सिर्फ इस, इन सारी चीज़ों को पर्सोनिफाई करने की देरी थी, यानी इन लोग इन लोगों को ह्यूमन रिप्रेजेंटेशन देने की देरी थी कि इंसानों के फॉर्म में कैसा दिखता है राक्षस, भगवान कैसे दिखते हैं, ऑल these things. तो अच्छा बुरा, अच्छा इंसान बुरे इंसान का मतलब यहाँ पे हीरो और विलन, इस तरीके का यहाँ पे हमारे ऑथर हमें समझाने कि ये नॉलेज उनको बचपन में ही आ गई थी। This is where my magic lantern came in. It consisted of a small metal box with a carbide lamp. I still remember the smell of hot metal and colored glasses inside. Glasses slides. तो ऑथर कहते हैं कि मुझे बचपन में ना एक मैजिक लैंटर्न यानी कि एक लालटेन भी गिफ्ट मिली थी, जिसमें अंदर क्या था, एक मेटल बॉक्स था और अंदर एक लैंप भी लगा हुआ था, लालटेन में जो लैंप होता है। और मुझे अभी भी याद है कि वो जो वो जो बल्ब की लाइट थी, वो जो वार्मथ थी, उसकी हीट थी, वो इतनी तेज़ होती थी कि जो ग्लास होता था साइड में, जो कांच लगा रहता था, वो उसको कितना ज़्यादा गर्म कर देता था। Red Riding Hood and the wolf and the others. तो अब इस लैंटर्न का मतलब लालटेन नहीं है, इस लैंटर्न को हमारे ऑथर ने कंपेयर किया एक प्रोजेक्टर से। ओके, प्रोजेक्टर छोटा सा बच्चों के खेलने के लिए जो प्रोजेक्टर होता है उसमें लाइट लगी रहती है, आप उसमें से ऐसे देखते हो तो अंदर कोई पिक्चर चलती हुई दिखती है। तो लैंटर्न को यहाँ पे कंपेयर किया है ऑथर ने अपने खुद के प्रोजेक्टर से, ठीक है ना। तो प्रोजेक्टर को कंपैरिजन दिया है लैंटर्न से। ओके, फिर वो बोलते हैं कि अंदर कौन सी मूवी देखते थे, देखते थे वो Red Riding Hood and the wolf. Red Riding Hood हमने भी वुल्फ के साथ देखी थी कि रेड राइडिंग अच्छी होती है, वुल्फ उसमें विलन होता है, हमने बचपन में स्टोरी देखी है। तो एग्जैक्टली यही मूवी वो अपने प्रोजेक्टर में देखा करते थे। And the wolf was the devil. और यहाँ पे डेविल कौन था, यहाँ पे विलन कौन था इस मूवी में, ये वुल्फ, ये भेड़िया। Without horns but with a tail, तो इसके कोई हॉर्न्स नहीं थे बट इसकी टेल थी। And a gaping red mouth, और इस वुल्फ का माउथ कैसा था, गेपिंग, यानी कि to open a big mouth, ऐसे बड़ा सा मुंह खोल के वो खड़ा रहता था wolf.
Strangely real yet incomprehensible. तो ऑथर कहते हैं कि ये तो मुझे वुल्फ रियली लगता था लेकिन इनकॉम्प्रिहेंसिबल था, यानी मैं इसको कॉम्प्रहेंड नहीं कर पाता था, समझ नहीं पाता था कि ये क्या है, असली है कि नकली है, दिखता तो उसको रियली था। A picture of wickedness and temptation on the flowered wall of a nursery. तो ऑथर कहते हैं कि इस पिक्चर में, इस मूवी में मुझे विकेडनेस दिखी, यानी इवलनेस दिखी कि कैसे कोई इंसान बुरा हो सकता है। और ये कहाँ देखते थे वो ये पिक्चर? नर्सरी में, जो बच्चों का कमरा होता है, जो छोटा सा किड्स रूम होता है, उसे हम नर्सरी कहते हैं, अ किड्स रूम और अ चाइल्ड्स रूम। तो कहते हैं वो प्रोजेक्टर, प्रोजेक्टर हम ऑन करते हैं और वो प्रोजेक्टर हम कहाँ देखते हैं? सामने दीवार पे ही देखते हैं ना, वो कहाँ रिफ्लेक्ट होती है? दीवार पे। तो कहते हैं मैं अपने बचपन में नर्सरी में, यानी अपने कमरे का जो मेरा जो किड्स रूम, बच्चों का कमरा होता था, वहाँ पे मैं अपने इस, अ, प्रोजेक्टर से क्या देखता था? Red Riding, uh, Hood with a wolf वाली जो ये स्टोरी है वो मैं मूवी देखता था। When I was 10 years old, I received my first rattling film projector. फिर ऑथर बताते हैं जब मैं 10 साल का था फिर मुझे रैटलिंग यानी प्लेइंग, खेलने के लिए मुझे एक फिल्म प्रोजेक्टर मिला। क्या मिला? खेलने के लिए एक दूसरा फिल्म प्रोजेक्टर मिला with its chimney and a lamp. उसमें भी एक चिमनी एक लैंप होती थी, इस तरीके का होता था, ये इस तरीके का बच्चों को खेलने का होता था। ये चिमनी है इसके ऊपर और अंदर इधर एक लैंप होता था और अंदर इसमें ऐसी रील होती है, ये जो रील होती है इसके अंदर डलती है, जो भी रील डालो आप फिर वही पिक्चर दिखाई देती थी अंदर। I found it both mystifying and fascinating. तो ऑथर कहते हैं कि मुझे जो ये नया मेरा टॉय था मुझे काफ़ी कंफ्यूजिंग दिखा पर इंटरेस्टिंग दिखा, यानी मुझे कंफ्यूज कर रहा था कि क्या चीज़ है, लेकिन इंटरेस्टिंग लग रहा था कि इसको देखें तो क्या चीज़ है। The first film I had was 9 feet long and brown in colour. तो ऑथर कहते हैं जो पहली पिक्चर मैंने अपने इस प्रोजेक्टर में देखी थी वो 9 फीट लॉन्ग थी, यानी कि जो रील थी वो 9 फीट की रील थी, एंड ब्राउन इन कलर, और रील का कलर कैसा था? Brown. It showed a girl lying asleep in a meadow who woke up and stretched out her arms, then disappeared to the right. That was all there was to it. तो ऑथर कहते हैं इस प्रोजेक्टर में जो 9 फीट की जो रील थी उसमें सिर्फ एक ही पिक्चर थी और कुछ नहीं था। उसमें क्या होता था, एक लड़की सो रही होती थी मीडो पे। मीडो मतलब इस तरीके का ऐसा गार्डन टाइप का, ऐसी एक फील्ड कवर्ड विद ग्रास, एक ऐसी फील्ड होती थी जो घास से ढकी हुई रहती थी, उसको मेडो कहते थे। तो ऑथर कहते हैं वो एक लड़की मेडो पे इस तरीके से लेटी हुई रहती थी, उठती थी, अपने आर्म्स इस तरीके से स्ट्रेच करती थी और फिर राइट हैंड साइड पे कहीं डिसअपेयर, गायब हो जाती थी। बस इतना ही था उस पूरी रील में और कुछ भी नहीं था। The film was a great success and was projected every night until it broke and could not be mended anymore. Mended यानी रिपेयर्ड। तो ऑथर कहते हैं मेरे लिए वो ये फिल्म तो बहुत ग्रेट सक्सेस थी क्योंकि मैं तो हर दिन हर रात इसको बैठ के देखता था और ये तब तक मैं देखता रहा जब तक मेरा प्रोजेक्टर कैन नॉट बी मेंडेड, यानी एक ऐसा पॉइंट आ गया था कि मेरा प्रोजेक्टर खराब हो गया था और अब ठीक नहीं हो सकता था, रिपेयर नहीं किया जा सकता था। तब तक मैं इस मूवी को डेली देखता था और ये मेरा फेवरेट टॉय हुआ करता था।
This little rickety machine was my first conjuring set. Rickety मतलब पुअरली मेड। तो ये जो पहली मशीन थी, जो पहला ये प्रोजेक्टर था हमारे ऑथर का, ये उनके बहुत पुअरली मेड था, ऑब्वियसली ख़राब टाइप का बच्चों की खेलने की चीज़ थी। वो बोलते कि ये जो पहली मशीन थी ये मेरा, मेरा फर्स्ट कॉन्जूरिंग सेट था। Now what is a conjuring set? Conjuring का मतलब होता है seems magical involving sleight of hand. Conjuring का मतलब जो चीज़ जादुई दिखती है, बेसिकली कॉन्जूरर उस इंसान को बोला जाता है जो मैजिकल ट्रिक्स करता है। स्लेट ऑफ हैंड यानी जिसमें, जिसके हाथ की सफाई होती है। जैसे जो हमारे मैजिशियंस होते हैं वो क्या करते हैं, हाथ की सफाई करते हैं, यानी कि वो कोई जादू तो नहीं कर रहे हैं, लेकिन ये उनके हाथ की सफाई है कि वो मैजिकल ट्रिक्स परफॉर्म कर रहे हैं। तो ऑथर यहाँ पे अपने आप को कॉन्जूरर कह रहे हैं। क्यों कॉन्जूरर कह रहे हैं? क्यों? क्योंकि वो कहते हैं कि जो, उम, फिल्म मेकर्स होते हैं, जो पिक्चरें बनाने वाले लोग होते हैं, वो बेवकूफ़ बनाते हैं पब्लिक को, यानी दिखाते कुछ इस तरीके से और स्क्रीन पे वो आता कुछ है, यानी उनके माइंड में कुछ होता है लेकिन दिखाते इस तरीके से स्क्रीन पर है कि पब्लिक इमोशनल हो जाती है, कभी रोने भी लगती है। मतलब उन लोगों में इतनी ताकत है कि वो अपने जादुई सेट यानी अपने जादुई कैमरों से और अपनी कॉन्जूरिंग एबिलिटी से, लोगों को बेवकूफ़ बनाने वाली एबिलिटी से या फिर, अ, जादू करने वाली जो उनकी टेक्निक होती है फिल्म मेकर्स की, उससे लोगों को बेवकूफ़ बना सकते हैं या उनको हंसा सकते हैं कॉमेडी करके या रुला सकते हैं। तो ऑथर यहाँ पर अपने आप को एक कॉन्जूरर, एक मैजिशियन, अ, कह रहे हैं कि जो फिल्म मेकर्स होते हैं वो मैजिशियन होते हैं, क्योंकि वो कुछ भी करके स्क्रीन पे कुछ भी दिखा सकते हैं, कुछ भी इफेक्ट्स डाल देंगे, ग्राफिक्स डाल देंगे और लोगों को वो असली दिखने लगता है और लोग वैसा ही रिस्पॉन्ड करते हैं जब मूवी हॉल में पिक्चर देखने जाते हैं। तो ऑथर यहाँ पे कहते हैं कि ये जो मशीन है ये मेरी पहला कॉन्जूरिंग सेट था, यानी कि वो चीज़ थी जिससे मैं कॉन्जूरर बन सकता था, जिसको यूज़ करके मैं पब्लिक को बेवकूफ़ बना सकता था। And even today I remind myself with childish excitement that I am really a conjurer, since cinema, uh, cinematography is based on deception of the human eye. तो ऑथर कहते हैं कि आज भी मैं अपने वो बचपन के उन एक्साइटमेंट्स को याद करता हूँ कि मैं एक सच में कॉन्जूरर हूँ। कॉन्जूरर हूँ यानी कि मैं a person who performs magical tricks, जो इल्यूजनिस्ट होता है, एक ऐसा इंसान जो मैजिकल ट्रिक्स परफॉर्म कर रहा है और जो बेसिकली इल्यूजनिस्ट होता है, यानी कि आंखों का धोखा जिसे हम कहते हैं। जादूगर भी असली चीज़ें तो करता नहीं है, पर हमें लगता है ये तो जादू कर रहा है। वैसे ही जो फिल्म मेकर्स होते हैं वो असली चीज़ें तो फिल्म में दिखाते नहीं है, लेकिन वो अपने मशीनों को और अपने दिमागी टेक्निक्स को यूज़ करके ऐसा दिखाते हैं कि वो सच में चीज़ें दिखा रहे हैं। तो ऑथर कहते हैं कि मैं एक कॉन्जूरर हूँ, और मैं क्या, हर फिल्म मेकर एक कॉन्जूरर है, वो चाहे तो जो कुछ चीज़ें दिखा सकता है स्क्रीन पर दिखा के पब्लिक को बेवकूफ़ बना सकता है, क्योंकि सिनेमाटोग्राफी यानी सिनेमा बनाना, पिक्चर बनाना is based on deception of human eye, यानी इंसानी आंखों को डिसेप्ट करते हैं हम लोग, यानी कि बेवकूफ़ बनाते हैं उनको, उनकी आंखों को फ्रॉड करके कुछ भी दिखा देते हैं और उनको असली लगने लगता है। Okay, I have worked it out that if I see a film which has a running time of 1 hour, I sit through 27 minutes of complete darkness, the blankness between frames. तो ऑथर कहते हैं कि मैंने खुद ये चीज़ नोटिस करी है कि अगर एक, एक घंटे की कोई मूवी है तो मैं 27 मिनट तो बिल्कुल अंधेरा बंद करके बैठ करके बिल्कुल देखता हूँ और मुझे फील होता है कि इसमें कितनी सारी चीज़ें तो फालतू दिखाई दे रही हैं। डेथ सेरेमनी जो दिखा रहे हैं, जो इंसान मर रहा है या जो उड़ता हुआ विलन आ रहा है, ये सब क्या है? ये सब फालतू की बातें हैं। ये तो सब किसके हाथ में है? फिल्म मेकर के हाथ में है, यानी डायरेक्टर और प्रोड्यूसर्स के हाथ में, जिनका दिमाग इतना तेज चलता है जादूगरों जैसा। When I show a film, I am guilty of deceit. तो ऑथर कहते हैं जब भी मैं कोई पिक्चर दिखाता हूँ अपनी ऑडियंस को तो मुझे गिल्टी फील होता है क्योंकि मैं उनको डिसीट कर रहा हूँ, यानी ऐसा लग रहा है मैं उनको चीट कर रहा हूँ, जो दिखा रहा हूँ वो सच नहीं है। और ऑब्वियसली रियलिटी में भी तो यही होता है, जो भी हम स्क्रीन पे देखते हैं वो कोई सच होता है क्या? कुछ नहीं होता। सब तो ग्राफिक्स और इन सबसे कि कार उड़ती हुई आ रही है, एरोप्लेन एकदम से आके गिर गया, कोई सच में होता है क्या? ये तो सब हमारी आंखों का धोखा है, वो हमें स्क्रीन पे ये सब चीज़ें दिखाते हैं। I use an apparatus which is constructed to take advantage of a certain human weakness. तो कहते हैं मैं तो एक अपैरेटस लेता हूँ बस। अपैरेटस क्या होता है? कुछ इक्विपमेंट, कुछ ऐसी machines used for a particular activity. तो ऑथर कहते हैं कि हम लोग फिल्म बनाने के लिए जो अपैरेटस, जो मशीन्स यूज होती हैं, हम तो सिर्फ वो यूज करते हैं और इंसानों की जो वीकनेसेस होती हैं, जो उनकी इमोशनल वीकनेसेस होती हैं, उसका समझो एडवांटेज उठाते हैं। यानी कोई इमोशनल सीन दिखा दिया तो पब्लिक रोने लगी और एंड में पब्लिक कहती वाह क्या मूवी है। तो हम सिर्फ इमोशनली उनसे खेलते हैं। An apparatus with which I can sway my audience to a highly emotional manner. तो ऑथर कहते हैं कि हम लोग ऐसे अपैरेटस, ऐसी मशीन्स यूज करते हैं कि हम अपनी ऑडियंस से इमोशनल मैनर में खेल सकते हैं। मेक देम लाफ, हम उनको, उनको हंसा सकते हैं कॉमेडी करके। स्क्रीम विथ फ्राइट, हो सकता है कोई डरावना सीन, कोई ड्रैगन दिखा दिया तो वो चीखने भी लगती है पब्लिक ऑडियंस थिएटर में बैठ के, तो कहते हैं हम ऐसा भी कर सकते हैं। स्माइल, कोई बहुत ब्यूटीफुल सा सीन दिखा के उनके चेहरे पे एक मुस्कुराहट लेके आते हैं हम लोग। बिलीव इन फेरी स्टोरीज, जो परियों की कहानी हम पिक्चरों में दिखाते हैं पब्लिक उसमें बिलीव करने लगती है, तो हम कुछ भी कर सकते हैं। Become indignant, feel shocked. Indignant का मतलब क्या होता है? Showing anger with unfair treatment, यानी जब हम मूवी में देखते हैं अरे इस लड़की के साथ गलत हो रहा है, इसके साथ गलत ट्रीटमेंट हो रहा है, जस्टिस नहीं हो रहा, तो हम, हम अंदर से कैसे हो जाते हैं, गुस्से में हो जाते हैं। ऑब्वियसली स्क्रीन पे जो हो रहा है वो तो सिर्फ एक सिर्फ कहानी है, कुछ सच में नहीं हो रहा, लेकिन ऑथर कह रहे हैं कि हमारे पास इतनी ताकत है कि हम ऑडियंस को वो गुस्सा भी दिला सकते हैं कि किसी के साथ अनफेयर ट्रीटमेंट हो रहा है। फील शॉक्ड, कभी हम शॉक हो जाते हैं पिक्चर में, तो हम वो फीलिंग भी दिला सकते हैं हमारी ऑडियंस को। चार्म्ड यानी attracted, deeply moved and perhaps yawn with boredom.
बोर्डम यानी बोरियत। तो ऑथर कहते हैं ये सब तो ठीक है, हमारे पास इतनी ताकत है कि मूवी इतनी हम लंबी खींच के बोरिंग कर दें कि हम अपनी पब्लिक को उबासियाँ भी दिलवा सकते हैं, क्योंकि वो बोर, उनको अगर हमें फील कराना है कि पब्लिक थोड़ी यहाँ बोर हो जाए तो हम ऐसा भी करवा सकते हैं बोरिंग चीज़ें दिखा के अपनी स्क्रीन पे। तो हमारे पास सब ताकत है, हमारे पास एक मैजिकल इंसान की तरह, मैजिशियन की तरह हम सब वो चीज़ें कर सकते हैं, हम एक कॉन्जूरर हैं। Okay, Thus I am either an imposter or when the audience is willing to be taken in a conjurer. Imposter का मतलब क्या होता है? A person who pretends to be someone else in order to cheat others. एक ऐसा इंसान जो है तो कुछ और, लेकिन लोगों की आंखों को धोखा देने के लिए, लोगों को चीट करने के लिए, चीट गलत सेंस में नहीं है ना, लोगों को दिखा कुछ और, कुछ सोच कुछ और रहे हैं, स्क्रीन पे दिखा कुछ और रहे हैं, ये सब चीज़ें दिखाने के लिए हम या तो एक इम्पोस्टर कहला सकते हैं, या ठीक है ऑडियंस को भी पता है कि हाँ स्क्रीन पे सब कुछ जो देख रहे हैं हम झूठा ही देख रहे हैं, तो audience to be taken in as a conjurer. Audience को भी पता है कि हाँ ठीक है हम तो इंटरटेनमेंट के पर्पज़ के लिए जा रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, क्योंकि सामने वाला जो फिल्म मेकर है वो कॉन्जूरर है, यानी कि वो तो सब नकली ही चीज़ें दिखा रहे हैं, जो हम देख रहे हैं वो असली नहीं है। I perform conjuring tricks with apparatus so expensive and so wonderful that entertainer in history would have given anything to have it. तो ऑथर कहते हैं कि ये जो हम कॉन्जूरिंग ट्रिक्स करते हैं, यानी कि ये जो हम बड़ी बड़ी मशीन्स यूज़ कर रहे हैं, जो इतनी एक्सपेंसिव मशीन्स हैं, वो इतनी वंडरफुल मशीन्स हैं जिससे ग्राफिक्स दिखा सकते हैं हम, हम सडनली बारिश होते हुए दिखा सकते हैं, इंसानों को उड़ते हुए दिखा सकते हैं। तो ये जो भी मशीन्स हम यूज़ कर रहे हैं ये इतनी महंगी और इतनी अच्छी हैं कि हिस्ट्री में, फिल्म इंडस्ट्री में जितने भी इंटरटेनर्स हैं, जितने भी फिल्म मेकर्स हैं, वो अपना कुछ भी दे देंगे इन मशीनों को खरीदने के लिए, क्योंकि इन्हीं मशीनों की मदद से पिक्चरें बनती हैं और पिक्चरों में ग्राफिक्स आते हैं। अब यहाँ से एक सेकंड पार्ट स्टार्ट होता है, स्प्लिट सेकंड इंप्रेशंस। अब तक हम पढ़ रहे थे चाइल्डहुड फोरटेल्स फ्यूचर, यानी कि लोगों के बचपन से ही पता चल जाता है कि वो उनका फ्यूचर क्या होगा। तो ऑथर यहाँ कहते हैं कि मेरे बचपन में ही सबको पता चल गया था और मुझे भी फील हो गया था कि मैं फिल्म इंडस्ट्री में ही जाऊंगा, क्योंकि मेरी इमेजिनेशन उस तरीके की थी। अब स्प्लिट सेकंड इंप्रेशंस यानी कि कुछ ऐसी चीज़ें जो कुछ देर के लिए ही आपके दिमाग में रहती हैं और फिर गायब हो जाती हैं। तो क्या ऐसी थॉट्स या कौन सी ऐसे विचार ऑथर के माइंड में कुछ सेकंड के लिए आते हैं और फिर गायब हो जाते हैं, या ऑथर उन थॉट्स को लिख के रख लेते हैं ताकि वो भूल ना जाए। ओके, तो उनके बारे में अब हम यहाँ पर पढ़ेंगे। A film for me begins with something very vague, a chance uh, remark or a bit of conversation, a hazy but agreeable event unrelated to any particular situation. तो ऑथर कहते हैं फिल्म शुरू, फिल्म की शुरुआत कैसे होती है। तो ऑथर कहते हैं फिल्म हमेशा एक बहुत ही वेग, वेग मतलब अनक्लियर। कहते हैं जब कोई एक अनक्लियर आइडिया आपके दिमाग में आता है कि अच्छा ये टॉपिक यहाँ इस पर पिक्चर बन सकती है, तो एक बहुत ही अनक्लियर आइडिया या बहुत ही हेजी यानी फॉगी, मतलब आपके दिमाग में एक धुंधला धुंधला सा एक कोई थॉट है कि हाँ इस टॉपिक पे मैं पिक्चर बना सकता हूँ। तो कहते हैं सबसे पहले इस अनक्लियर थॉट से पिक्चर की शुरुआत होती है। या किसी भी पर्टिकुलर सिचुएशन में आप खड़े हो जो शायद किसी से एक दूसरे से आपस में अनरिलेटेड है, दोनों का कोई रिलेशन भी नहीं है, लेकिन फिर भी आप सोच सकते हो कि हाँ इस टॉपिक पे कुछ पिक्चर बन सकती है। It can be a few bars of music, a shaft of life light across the street. तो ऑथर कहते हैं it can be few bars of music कि कभी मैं कुछ म्यूजिक सुनूं और हो सकता है म्यूजिक सुनते सुनते मुझे फील आ जाए कि हाँ इस टाइप की कोई मूवी बन सकती है। या simply a shaft of light, shaft of light माने अ बीम ऑफ लाइट, यानी कभी मैं स्ट्रीट पे सड़क पे वॉक कर रहा हूँ और मुझे ऐसे लाइट आते हुए दिख रही है, इस तरीके से पेड़ों के बीच में से लाइट की बीम्स आते हुए दिख रही हैं, तो इनको देख के मैं इमेजिन करने लगूँ कि हाँ यहाँ पे कुछ अच्छी मूवी का सीन हो सकता है, या यहाँ पे मैं अपने एक्टर एंड एक्टर्स का डांस का कोई गाना शूट कर सकता हूँ। तो इस तरीके से थॉट्स से शुरुआत होती है पिक्चर की, ऐसे पिक्चर शुरुआत नहीं होती। Sometimes in my work at the theatre, I have envisioned actors made up for yet unplayed roles. Envisioned यानी कि imagined for the future. जब किसी चीज़ को आप फ्यूचर के लिए इमेजिन करते हो तो ऑथर कहते हैं कभी-कभी मैं थिएटर में जाता हूँ, प्लेस देखता हूँ, मैंने उन एक्टर्स को इमेजिन किया है कि हाँ ये एक्टर कोई दूसरा रोल ज़रूर प्ले कर सकता है। तो कहते हैं मैंने तो कई बार ऐसा भी किया है, ऐसे एक्टर्स जिन्होंने कभी कोई डिफरेंट रोल प्ले नहीं किया या फिर अपनी लाइफ में उन्होंने किया नहीं, उनको मैंने एनविजन किया, यानी फ्यूचर के लिए इमेजिन किया कि फ्यूचर में मैंने कोई पिक्चर बनाई तो इस एक्टर को मैं उस पर्टिकुलर रोल के लिए ज़रूर सिलेक्ट करूँगा। तो ऑथर कहते हैं इन थॉट्स से, इन विचारों से एक पिक्चर की शुरुआत होती है। These are split second impressions that disappear as quickly as they come. Split second का मतलब for a very short period of time. तो ऑथर कहते हैं ये जो विचार होते हैं, जो थॉट्स मेरे दिमाग में आ रहे हैं या जब भी किसी भी फिल्म मेकर के दिमाग में आते हैं, ये स्प्लिट सेकेंड इंप्रेशंस होते हैं, यानी कि ये सिर्फ थोड़ी ही देर के लिए आते हैं। अगर आप इनको कहीं लिख के रख लो तो आप याद रहोगे, लेकिन ये ऐसे थॉट्स होते हैं जो आप भूल जाते हो क्योंकि आप इतने बिजी हो, फिल्म डायरेक्टर हो, आप भूल जाते हो। Yet leave behind a mood like pleasant dreams. और ये जो थॉट्स जब निकल जाते हैं तो ऐसा लगता है कि अच्छे सपनों की जो मूड होता है वो पीछे छोड़ गया, यानी कि वो आपके दिमाग से निकल गए। It's a mental state, not an actual story, but abounding in fertile associations and images. तो ऑथर कहते हैं कि ये जो टाइम होता है जिस टाइम थॉट्स आते हैं एक पिक्चर को शुरुआत करने के, ये एक मेंटल स्टेट है, क्योंकि जो भी आपके दिमाग में आ रहा है ये कोई आपकी एक्चुअल स्टोरी नहीं है, असली में ऐसा स्टोरी दिखाओगे नहीं आप अपनी ऑडियंस को, लेकिन ये सिर्फ एक आपकी एक मेंटल स्टेट है। अबाउंडिंग यानी कि प्लेंटीफुल, यानी काफ़ी है, प्लेंटी है। तो ऑथर कहते हैं कि आपके दिमाग में काफ़ी सारे एसोसिएशंस और इमेजेस, कुछ थॉट्स और कुछ पिक्चर्स आने लगती कि हाँ ऐसा मैं दिखा सकता हूँ स्क्रीन पे। तो ये कोई रियल स्टोरी नहीं है, सिर्फ अभी दिमाग में ही आपकी पिक्चर की शुरुआत हुई है समझो।
Most of all, it is a brightly colored thread sticking out of the dark sac of the unconscious. If I begin to wind up this thread and do it carefully, a, a complete film will emerge. तो ये जो लाइन है, ये जो दो तीन लाइंस है यहाँ पे, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइंस है क्योंकि यहाँ पे यूज हुआ है एक लिटरेरी डिवाइस जिसका नाम है मेटाफर। तो ऑथर कहते हैं, ऑथर ने यहाँ पे एक मेटाफर यूज करते हुए कहा है कि किसी पर्टिकुलर रोल देना किसी एक्टर को या सोचना कि हाँ इस टॉपिक पे पिक्चर बन सकती है, ये उस सैक, उस बड़े से बोरे के समान है, रेशमी बोरे, कलरफुल रेशमी बोरे के समान है, जिसमें जो पूरा बन गया उसमें एक धागा निकल रहा है छोटा सा, और मैंने बस उस धागे को पकड़ लिया ऐसे और फिर मैं धीरे से निकालता हूँ। तो ऑथर कहते हैं जैसे जैसे मैं उस धागे को निकालता हूँ और अपने हिसाब से बुनना चालू करूँगा, समझो उतनी देर में एक पिक्चर बन जाएगी। यानी कि ऑथर इमेजिन कर रहे हैं और ऑथर हमको ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि आपको सिर्फ वो एक पॉइंट पकड़ना है या आपको वो सिर्फ एक सही एक्टर पकड़ना है जो वो पर्टिकुलर रोल कर ले, बस उसको आपने पकड़ लिया उस धागे की तरह जो निकल रहा है एक बड़े से रेशमी बोरे में से, और पकड़ पकड़ के धीरे धीरे एक एक स्टेप आगे बढ़ते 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 एक पूरी फिल्म इमर्ज हो जाएगी, यानी बन के तैयार हो जाएगी, एक एक स्टेप से, एक एक कदम करके। This primitive nucleus strives to achieve definite form, moving in a way that may be lazy and half asleep as first. तो प्रिमिटिव का मतलब क्या होता है? एंशिएंट, पुराने ज़माने का। तो ऑथर कहते हैं कि ये जो पुराने ज़माने का जो ये थॉट्स हैं ये थोड़े लेजी हो सकते हैं या हाफ अस्लीप, यानी हमारे दिमाग में आधे सोते हुए या लेजीपन में कोई थॉट आ सकता है कि हाँ पिक्चर शुरू कर सकते हैं। Its stirring is accompanied by vibrations and rhythms which are very special and unique to each film. तो ऑथर कहते हैं कि इसकी जो स्टरिंग है, यानी कि इसको जो हम घुमाएंगे और पिक्चर को आगे ले जाएंगे, इसमें वाइब्रेशंस और रिदम्स होती हैं आगे, यानी कि आप जो फील करते हो वैसा आप वाइब्रेशंस अपने एनवायरनमेंट में रिलीज करते हो। तो वो वाइब्रेशंस, ऐसे लोगों को पकड़ना, ऐसे लोगों से बात करना जिससे वो फिल्म रिलेटेड हो। और रिदम्स, यानी कि रिदम क्या होता है फिल्म में, यानी कि जो आपके शरीर की मेहनत है, जो आप ताकत लगा रहे हो, टाइम और एनर्जी लगा रहे हो पिक्चर को बनाने के लिए, ये सब स्पेशल चीज़ें और यूनिक चीज़ें एक फिल्म को बनाने के लिए। मेहनत के बिना पिक्चर नहीं बन सकती। The picture sequences then assume a pattern in accordance with these rhythms, obeying laws born out and conditioned by my original stimulus. Stimulus का मतलब a thing that arouses activity or energy in someone. यानी कि ऑथर कहते हैं कि इसके बाद धीरे-धीरे पिक्चर सीक्वेंस लेती है, हमारे दिमाग में थॉट आता है कि एक पैटर्न चलेगा, इसके बाद ये रोल आएगा, इसके बाद ये सीन आएगा, फिर एक गाना आना चाहिए, फिर एक रोने धोने वाला सीन, फिर एक हैप्पी सीन, शादी का सीन आना चाहिए। तो एक पैटर्न चलेगी जिसके अकॉर्डिंग पूरी पिक्चर की रिदम चलेगी और मेरा स्टिमुलस वो और मेरी एक्टिविटी, जो मेरी एनर्जी है, वो भी मैं अपनी ताकत और एफर्ट बार बार लगाता जाऊंगा सोचने में, तब जाके एक फिल्म पूरी पैटर्न में बन के रेडी होगी।
If that embryonic substance seem to have enough strength to be made into a film, I decide to materialize it. Embryonic क्या होता है? अंडर अनडेवलप्ड। एम्ब्रियोनिक वर्ड आया है एम्ब्रियो से। जब माँ के पेट में बच्चा आता है तो वो एक सबसे पहले एक एम्ब्रियो फॉर्म में होता है, छोटा सा एम्ब्रियो होता है। यानी एम्ब्रियो को कंपेयर किया है ऑथर ने उस छोटे से थॉट से जो अभी ऑथर के दिमाग में आया है कि हाँ इस टॉपिक पे मैं फिल्म बना सकता हूँ। तो ऑथर कहता है कि जब ये छोटा सा एम्ब्रियोनिक सब्सटेंस बड़ा होता है तो एक बेबी में कन्वर्ट होता है। उसी तरीके से अगर ये एम्ब्रियोनिक थॉट जो मेरे दिमाग में छोटा एम्ब्रियो फॉर्म में, अंडे बराबर फॉर्म में जो मेरे दिमाग में ये थॉट है, अगर मुझे लगता है कि हाँ इसमें स्ट्रेंथ है, ताकत है कि हाँ ये एक अच्छी पिक्चर बन सकता है, एक अच्छी बम्पर हिट बन सकती है मूवी, तो मैं डिसाइड करता हूँ कि अब मैं इस थॉट को मटीरियलाइज करूँ, यानी डिसाइड टू हैपन, यस मैं बनाऊंगा ये पिक्चर। अब मुझे लगने लगता है कि हाँ स्ट्रॉन्ग टॉपिक है, इस टॉपिक पे पिक्चर बनाई जा सकती है। Then comes something very complicated and difficult, the transformation of rhythms, moods, atmosphere, tension, sequences, tones and scents into words and sentences into an understandable screenplay. Author कहते हैं जब मैं डिसाइड कर लेता हूँ कि अब मैं पिक्चर बनाऊंगा इस टॉपिक में, फिर सबसे डिफिकल्ट पॉइंट आता है, यानी कि इन सारी अपने शरीर से लगाई हुई एनर्जी, थॉट्स, टोन कि मूवी कितनी घंटे की होगी, कैसी रहेगी, ये सब चीज़ें जब हमको इनको किसमें कम, किसमें कन्वर्ट करना है, अंडरस्टैंडेबल स्क्रीन प्ले में। स्क्रीन प्ले यानी स्क्रिप्ट ऑफ द फिल्म, यानी अब बहुत डिफिकल्ट है कि जो भी सब मेरे दिमाग में है फिल्म को लेके उसको मैं एक पेपर पे उतारूं, यानी कि एक एक चीज़ की स्क्रिप्ट लिखूं, यानी कि पहला सीन ये होगा, पहला एक्टर आएगा दूसरे एक्टर से पहले सीन में ये बोलेगा, फिर पीछे बैकग्राउंड म्यूजिक ये आना चाहिए, एक एक चीज़, मतलब बोलते हैं ना तिनका तिनका फिल्म से रिलेटेड सब कुछ स्क्रिप्ट में लिखा जाता है, इतनी मोटी किताब हो जाती है वो एक। तो वो स्क्रिप्ट बनाना भी एक बहुत बड़ा टास्क है। और स्क्रिप्ट किसको देते हो आप? एक्टर्स को, कि मेरे पास स्क्रिप्ट तैयार है सर, बस आप पढ़ लीजिए स्क्रिप्ट, तो अगर आपको अच्छा लगे तो आप ये रोल करिए। तो स्क्रिप्ट पढ़ना भाई, मतलब सामने वाले एक्टर को समझ में आना चाहिए, वो पूरी अंडरस्टैंडेबल स्क्रिप्ट बनाना भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। This is an almost impossible task. तो ऑथर कहते हैं ये जो टास्क होता है ना स्क्रिप्ट बनाने का, ये समझो इम्पॉसिबल है कि एक एक चीज़ दिमाग की आपको लिखनी पड़ती है, एक एक चीज़ कि क्या म्यूजिक बजेगा जब ये ऑथर की जब ये एक्टर की एंट्री होगी, या ये हीरोइन क्या पहन के आएगी, everything is mentioned in the script. The only thing that can be satisfactorily transferred from that original complex of rhythms and moods is the dialogue, and even dialogue is sensitive substance which may offer resistance.
रेजिस्टेंस का मतलब होता है refusal to come out perfectly, जब अंदर से परफेक्टली नहीं निकलता है उसे रेजिस्टेंस कहते हैं। तो ऑथर कहते हैं ये सब करने के बाद भी एक, एक डिफिकल्ट स्टेप होता है कि डायलॉग्स लिखना, कि कौन सा एक्टर क्या डायलॉग लिखेगा। तो डायलॉग राइटर्स जो होते हैं वो डायलॉग लिखते हैं कि इस सिचुएशन में, इस सीन में क्या डायलॉग होना चाहिए। लेकिन कई बार अच्छे डायलॉग भी बनाने के बाद ये डिफिकल्ट हो जाता है कि बड़े-बड़े एक्टर्स उस डायलॉग को अच्छे से प्रेजेंट नहीं कर पा रहे हैं, ऐसे ही प्लेनली बोल दिया या जैसा डायरेक्टर चाहता है कि डायलॉग ऐसा बोले ही एक्टर, वैसा नहीं हो पाता है। Written dialogues is like a musical score, almost incomprehensible to the average person. तो बोलते हैं ऑथर हमारे कि जब हम डायलॉग लिख के देते हैं एक्टर को कि ये आपको डायलॉग बोलना है, तो उसके लिए ये समझ में आना उसको कि इसको किस तरीके से प्रेजेंट करना है सीन में, वो उसके लिए बहुत डिफिकल्ट है। तो ये सब चीज़ें डायरेक्टर बताता है कि ऐसे नहीं ऐसे बोलना है, तभी तो बार बार रीटेक कराता है एक्टर से। Its interpretation demands a technical knack plus a certain kind of imagination and feeling qualities which are so often lacking even among actors. Knack का मतलब क्या होता है? The skill of doing something, कोई किसी चीज़ को करने की कोई स्किल। ओके, तो ऑथर कहते हैं कि एक अच्छा डायलॉग बोलने के लिए भी स्किल चाहिए, टेक्निकल स्किल चाहिए कि किस तरीके से, जैसे शाहरुख खान जो डायलॉग बोल देता है तो वो तो ऐतिहासिक डायलॉग बन जाते हैं, तो उसको भी तो लिख के मिले होंगे वो डायलॉग, लेकिन उसने कितनी फीलिंग्स, कितनी इमोशन डाले अपने डायलॉग में, वो क्या एक्सप्रेशन लाया होगा उसने अपने चेहरे पे वो डायलॉग बोलने में, तभी तो वो ऐतिहासिक डायलॉग्स बन गए, इनक्रेडिबल डायलॉग्स। यस, तो वो सारी चीज़ें ऑथर कह रहे हैं कि ये बड़े-बड़े एक्टर्स में भी लैक होती है, यानी मुश्किल से मिलती है कि कौन अच्छे से उस डायलॉग को प्रेजेंट कर पाए। तो उस एक्टर के अंदर से वो डायलॉग उस इंटेंसिटी से निकालना भी एक फिल्म मेकर का, एक डायरेक्टर का काम है। We can write dialogue, but how it should be delivered, its rhythm and tempo, what is to take place between lines, all this must be omitted for practical reasons. Omitted यानी कि excluded, हटा देना। तो ऑथर कहते हैं कि हम लोग डायलॉग लिख सकते हैं, लेकिन कैसे उस डायलॉग को डिलीवर करना है, यानी कि बोलना है, क्या रिदम होना चाहिए, कितनी तेज वो डायलॉग होना चाहिए, कितना धीरे, जो टेम्पो है डायलॉग का, सब कुछ ये, ये जो चीज़ें हैं वो प्रैक्टिकल रीजंस के लिए अभी स्क्रिप्ट लिखते वक्त हम लोग ओमिट कर देते हैं, हटा देते हैं। ठीक है। Such a detailed script would be unreadable, क्योंकि अगर हमने ये भी लिखना स्टार्ट कर दिया कि कौन सा डायलॉग किस तरीके से बोलना पड़ेगा, तो वो इतनी डिटेल, इतनी बड़ी स्क्रिप्ट अनरीडेबल हो जाती है, यानी कि एक्टर पढ़ेगा ही नहीं कितनी बड़ी स्क्रिप्ट है। तो हम सिर्फ डायलॉग्स लिख लेते हैं और जब, जब एक्चुअली हम वो रोल वहाँ पे शूटिंग के टाइम बोल रहा होता है एक्टर वो डायलॉग, तब उसको बताते हैं कि किस तरीके से बोलना है। तो ये चीज़ बोल रहे हैं। I try to squeeze instructions as to location, characterization and atmosphere into my screenplays in understandable terms. तो ऑथर कहते हैं कि मैं कोशिश करता हूँ कि जो बड़ी सी स्क्रिप्ट है उसको स्क्वीज करूँ, छोटा करूँ, यानी कि हर चीज़ नहीं मेंशन करूँ कि कौन सी लोकेशन पे क्या, अ, सीन शूट होने वाला है या कौन सा सॉन्ग होने वाला है, मैं सिर्फ मुंह से बता देता हूँ कि ये लोकेशन रहेगी, यहाँ शूटिंग रहेगी और ये एटमॉस्फेयर रहेगा, ये स्क्रीन प्ले रहेगा, ताकि मेरी स्क्रिप्ट छोटी से छोटी रहे। इतनी बड़ी बड़ी लेंथी स्क्रिप्ट्स कोई नहीं पढ़ता। But the success of this depends on my writing ability and the perceptiveness of the reader, which are not always predictable. Perceptiveness यानी कि अंडरस्टैंडिंग। तो ऑथर कहता है जो मेरी पिक्चर की सक्सेस है वो इसी पॉइंट पे डिसाइड हो जाती है कि मैंने स्क्रिप्ट कितने अच्छे से, कितने अच्छे से लिखी है। अगर मैंने स्क्रिप्ट अच्छे से लिखी है और जो मेरा रीडर है, जिस एक्टर को मैंने वो स्क्रिप्ट पढ़ने के लिए दी है कि आप पढ़ो और देखो समझो, तो उसकी परसेप्टिवनेस यानी उसकी क्या अंडरस्टैंडिंग है, वो उस स्क्रिप्ट को किस तरीके से समझ रहा है, ये उस पर डिपेंड करता है। और ये चीज़ हमेशा प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, आप अनुमान नहीं लगा सकते कि आपकी लिखा हुआ सोच, आपकी लिखी हुई पिक्चर सामने वाले ने किस थॉट्स या किस प्रोसेस पे समझी है। तो ऑथर कहते हैं कि सामने वाले की समझने की एबिलिटी पे भी डिपेंड करता है। नेक्स्ट टॉपिक आता है आपकी मूवी का, the rhythm of a film. Rhythm of a film की मूवी का रिदम कैसे चलेगा, यानी कितनी एनर्जी लगेगी, कितना टाइम लगेगा पिक्चर बनने में और मूवी कितने घंटे की होगी, everything includes here. Now we come to essentials. अब हम कुछ एसेंशियल, कुछ इंपॉर्टेंट बातों पे आते हैं, by which I mean montage, rhythm and relation of one picture to another, the vital third di-, dimension without which the film is merely a dead product from a factory. Montage का मतलब क्या होता है? The technique of editing and piecing together separate sections of the film to make it a whole. Montage यानी कि जब आप एडिटिंग करते हो पिक्चर में कि ये चीज़ सही नहीं लग रही, एडिट करो, हटाओ, और पिक्चर अलग-अलग पीसेस में, टुकड़ों में शूट करके रखी हुई है। अब इन टुकड़ों को जोड़ के पूरी एक पिक्चर कैसे बनानी है, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है यहाँ पे। तो ऑथर कहते हैं कि एक पिक्चर पूरी बनने के बाद इस पिक्चर को दूसरी पिक्चर से भी कंपेयर करना पड़ता है कि कहीं सेम तो नहीं हो गई, कि लोग बोलेंगे अरे कॉपी करके बना दी पूरी पिक्चर। ये सब चीज़ें भी यहाँ पे अब देखनी पड़ती है। अगर ये सब नहीं देखी तो समझो पिक्चर हमारे लिए एक डेड बॉडी है, डेड चीज़ है, मरी हुई picture, flop. Here I cannot clearly give a key as in a musical score nor in a specific idea of the tempo which determines the relationship of the elements involved. तो ऑथर कहते हैं कि यहाँ पे मैं नहीं बता सकता कि टेम्पो क्या होगा पिक्चर का। टेम्पो यानी कि पिक्चर कितने घंटे की होगी, यानी कि टेम्पो का मतलब ये होता है कि कभी-कभी हम एक घंटे की पिक्चर देखते हैं और बोलते हैं अरे कितनी बोरिंग पिक्चर थी, बाप रे नींद आने लगी। कभी-कभी हम तीन घंटे की पिक्चर देख लेते हैं और हम बोलते हैं वाह यार खत्म हो गई पिक्चर, इतनी बढ़िया पिक्चर थी, ऐसा लग रहा है चलती ही जाए। तो ये होता है टेम्पो, यानी कितनी खींचनी है पिक्चर को, कितने शॉर्ट में रखना है, कितने गाने बीच-बीच में डालने हैं, ये सारी चीज़ें टेम्पो में आती है। तो ऑथर कहते हैं यहाँ मैं टेम्पो नहीं बता सकता।
It is quite impossible for me to indicate the way in which the film breathes and pulsates. Pulsates का मतलब एक्सपेंशन एंड कॉन्ट्रैक्शन। तो ऑथर कहते हैं मेरे लिए बहुत इम्पॉसिबल है इस स्टेज पे बताना कि कैसे मेरी मूवी ब्रीथ करेगी, सांस लेगी यानी कि ब्रेक लेगी, यहाँ पे इंटरवल आना चाहिए या इस पॉइंट पे पल्सेट होनी चाहिए, यानी इस पॉइंट पल्सेट यानी सांस लेना सांस छोड़ना, एक्सपेंशन एंड कॉन्ट्रैक्शन। तो ऑथर कहते हैं इस पॉइंट पे समझना ये चीज़ कि मूवी की जान इस पॉइंट ऑफ टाइम में होनी चाहिए, यानी पब्लिक बिल्कुल इंटरेस्टेड होकर देखनी चाहिए इस पॉइंट पे मूवी को। तो ये बताना कि कौन से पॉइंट पे इंटरवल होगा, बहुत अच्छा गाने गाने वाला पॉइंट ये होना चाहिए, ये बताना is very difficult for me इस पॉइंट ऑफ टाइम पे। I have often wished for a kind of notation which would enable me to put on a paper all these shades and tones of my vision to record distinctly the inner structure of a film. Okay, notation का मतलब क्या होता है? A system of written symbols used to present music etc. कभी-कभी शॉर्ट फॉर्म्स या फिर रिटन सिंबल्स आप लिख लेते हो ना, पढ़ने में जो इजी रहते हैं वो। तो ऑथर कहते हैं इस पॉइंट ऑफ टाइम में मैं हमेशा इच्छा रखता हूँ कि कुछ नोटेशन होने चाहिए, यानी जो भी मेरे दिमाग में थॉट्स आ रहे हैं उसका कोई शॉर्ट फॉर्म, कुछ छो-, छोटी सी चीज़ होनी चाहिए कि जिसको मैं नोट करके रख लूँ, यानी मैं लिख के रख लूँ ताकि मैं भूलूँ नहीं बाद में कि यहाँ मेरे दिमाग में क्या थॉट आया था, क्या वो म्यूज़िक मैंने सुना था, वो यहाँ लगना चाहिए पिक्चर में। ये सारी चीज़ें मैं नोट करके रख लूँ ताकि मैं बाद में इन्हें भूलूँ ना। For when I stand in an artistically devastating atmosphere of the studio, my hands and head full of the trivial and irritating details of the go with the motion picture production, it often takes a tremendous effort to remember how I originally saw and thought of this or that sequence, or what was the realistic relation between the scene of 4 weeks ago and today. Devastating का मतलब क्या होता है? शॉकिंग। ट्रिवियल का मतलब क्या होता है? अनइम्पॉर्टेंट, जो चीज़ें ज़रूरत की नहीं है, इंपॉर्टेंट नहीं है। तो ऑथर कहते हैं कि मुझे ना ये शॉर्ट फॉर्म्स में लिखना बहुत ज़रूरी है ये सारी चीज़ें। क्यों? क्योंकि जब मैं स्टूडियो में खड़ा होता हूँ और वो जो पूरा सीन शूट हो रहा होता है, बहुत शॉकिंग सीन होता है उस टाइम, तो उस टाइम मेरा दिमाग और मेरे हाथ फालतू की अनइम्पॉर्टेंट चीज़ों से भरा हुआ रहता है कि हाँ अरे मुझे ये करना है वो करना है। मुझे वो याद ही नहीं आता कि मैं 4 हफ्ते पहले मैंने क्या सोचा था कि हाँ मैं इस सीन में ये चीज़ ज़रूर रखूँगा, वो मुझे याद ही नहीं आता अगर मैं कंपेयर करूँ टुडे यानी आज से, यानी आज जब ये एक्चुअली सीन शूट हो रहा है। इसीलिए मैं चाहता हूँ कि हर चीज़ शॉर्ट फॉर्म में कहीं लिख के रखूँ ताकि मैं अपने इंपॉर्टेंट थॉट्स भूलूँ ना कि ये चीज़ मुझे इस सीन में या इस मूवी में डालनी है। If I could express myself clearly in explicit symbols, Then this problem would be almost eliminated and I could work with absolute confidence that whenever I like I liked, I could prove the relationship between the part and the whole and put my finger on the rhythm, the continuity of the film. Explicit का मतलब क्या होता है? क्लियर, नॉट कंफ्यूजिंग। ऐसी चीज़ें जो बिल्कुल क्लियर है और आपको कंफ्यूज नहीं कर रही है। तो ऑथर कहते हैं कि मैं हमेशा यही सोचता हूँ कि मेरे पास जो मेरे थॉट्स हैं वो शॉर्ट फॉर्म में कहीं क्लियर सिंबल्स, शॉर्ट फॉर्म्स के फॉर्म में कहीं लिखी रहे, ताकि मैं बहुत कॉन्फिडेंस से काम कर पाऊँ और जो मैं एक्चुअली सीन शूट कर रहा हूँ उसका रिलेशन बिठा पाऊँ उससे जो मैंने एक्चुअली ओरिजिनली मैंने सोचा था कि हाँ ये सीन ऐसा होना चाहिए। क्योंकि जब मैं शूट करने बैठता हूँ तब बहुत सारी चीज़ें भूल जाता हूँ, तो अगर मेरे पास लिखी हुई रहेंगी तो मेरे लिए ईजी रहेगा। Thus, the script is a very imperfect technical basis for a film. तो ऑथर कहते हैं इसीलिए जो स्क्रिप्ट हम लिखते हैं ये फिल्म की बेसिस तो है, यानी बेस तो है कि हाँ फिल्म ऐसी बनेगी, लेकिन बहुत इम्परफेक्ट है, यानी अभी इसमें सब कुछ मेंशन नहीं है क्योंकि आधी से ज़्यादा चीज़ें हमारे फिल्म डायरेक्टर के दिमाग में होती हैं। तो ये बिल्कुल परफेक्ट नहीं बोल सकते कि हाँ इसमें सब कुछ है, क्योंकि आधा इसमें आधा डायरेक्टर के दिमाग में। And there is another important point in the connection which I should like to mention. Film has nothing to do with literature. Author कहते हैं एक और पॉइंट मैं बताना चाहता हूँ कि फिल्म का लिटरेचर से, इंग्लिश की जो नॉवेल्स हैं उसका उससे कोई लेना देना नहीं है। The character and substance of two art forms are usually in conflict. Substance मतलब that a deeper level part of the film which contains history and stuff. तो कोई मूवीज जिसमें हिस्ट्री, इतिहास के बारे में बता रहे हैं, तो ऑथर कहते हैं कि पिक्चर का लिटरेचर से कोई लेना देना नहीं है, जो कैरेक्टर रोल प्ले कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल बाजीराव का जो रोल प्ले कर रहा है या मस्तानी का जो रोल प्ले कर रही है उसका, और सब्सटेंस यानी जो डीपर लेवल हिस्ट्रीज जो पढ़ी होगी हमारे डायरेक्टर ने कि हाँ ऐसा हुआ था तो वैसा उसको दिखाना है स्क्रीन पे, ये सारी चीज़ें हमेशा आपस में कॉन्फ्लिक्ट में आती हैं, यानी आपस में मेल जोल नहीं खाती, क्योंकि हिस्ट्री कुछ और थी, जो एक्टर हम अभी चूज कर रहे हैं कैरेक्टर, उन दोनों में काफ़ी डिफरेंस है, उसको वैसा बनाना पड़ता है। तो इसलिए लिटरेचर का कोई लेना देना नहीं है यहाँ पे, यहाँ पे एक्टर की एक्टिंग स्किल्स और स्क्रिप्ट का खेल है पूरा। This probably has something to do with receptive process of the mind. Receptive का मतलब क्या होता है? Ready to accept new ideas and suggestions. तो ऑथर कहते हैं कि इससे इसका सिर्फ लेना देना यही है कि जो एक्टर है ना उसका माइंड रिसेप्टिव होना चाहिए, नए नए आइडियाज और डायरेक्टर जो सजेशन दे रहा है वो वो एक्सेप्ट करे, तभी वो अपने रोल को अच्छे से प्ले कर पाएगा। The written word is read and assimilated by the conscious act of the will in alliance with the intellect. Assimilated का मतलब क्या होता है? Liked and understood. किसी चीज़ को आपने पसंद किया और फिर समझा भी। तो ऑथर कहते हैं स्क्रिप्ट में जो लिखा है एक्टर को उसको अगर पसंद है तो वो उसको समझेगा और अपनी इंटेलेक्ट, अपने दिमाग से, अपने स्किल से उस रोल को प्ले करेगा। Little by little it affects imagination and emotions. और फिर धीरे धीरे जो इमेजिनेशन एक्टर ने की है, जो, जो इमेजिनेशन डायरेक्टर ने अपने दिमाग में की है और इमोशन जो वो चाहता है कि एक्टर ऐसा इमोशन निकाले, वो, वो सीन शूट करते वक्त, वो धीरे धीरे फिर आएगा। The process is different with a motion picture. Motion picture यानी कि अ सिनेमा फिल्म, जो सिनेमा आप सामने देख रहे हो उसको मोशन पिक्चर कहते हैं, यानी कि जो मोशन है, यानी जिसमें मूवमेंट है और वो कंटिन्यूसली चल रही है। तो ऑथर कहते हैं ये जो पूरी प्रोसेस है पिक्चर बनाने की वो बिल्कुल अलग है उस पिक्चर से जो आप सामने स्क्रीन पे देखते हो, क्योंकि यहाँ बहुत मेहनत लगी हुई रहती है। When we experience a film we consciously prime ourselves for illusion. Prime ourselves का मतलब एडजस्ट आवर थॉट्स, अपने थॉट्स को उस हिसाब से एडजस्ट करना। तो ऑथर कहते हैं जब हम कोई पिक्चर देखते हैं और एक्सपीरियंस करते हैं पूरी पिक्चर को, तब हम अपने थॉट्स को उस पिक्चर के हिसाब से एडजस्ट करते हैं। और क्योंकि सामने वाला इल्यूजन दिखा रहा है, सामने वाला हमें जैसा दिखा रहा है हम वैसा देख रहे हैं, लेकिन जब पिक्चर बनाने की बात होती है तो वो कंप्लीटली डिफरेंट एक्सपीरियंस होता है उन लोगों के लिए, क्योंकि बहुत एफर्ट एंड मेहनत लगी होती है एक पिक्चर बनने में। Putting aside will and intellect, we make way for it and our imagination. तो ऑथर कहते हैं अगर हम अपनी इच्छा और अपने दिमाग विमाग को सब साइड में रख लें तो हम अपनी सब इमेजिनेशन के हिसाब से कर सकते हैं। The sequence of picture plays directly on our feelings. जो पिक्चर हम देखते हैं और जो सीक्वेंस में देखते हैं कि इसके बाद ये आया, फिर गाना आया, फिर कोई इमोशनल सीन आया, तो ये सारी चीज़ें जो है वो डायरेक्टली हमारी फीलिंग्स के साथ खेलती हैं। Music works in the same fashion, और म्यूजिक भी, जो भी म्यूजिक आप एक पिक्चर में सुनते हो वो भी इसी फैशन में यानी इसी तरीके से काम करता है। I would say that there is no art form that has so much in common with film as music. तो ऑथर कहते हैं कि इस दुनिया में कितने सारे आर्ट फॉर्म्स हैं, अलग-अलग आर्टिस्टिक चीज़ें, अगर उनको आप फिल्मों से कंपेयर करोगे तो बहुत अलग है, वो आर्ट्स अलग हैं, पिक्चर अलग है, लेकिन सारे आर्ट फॉर्म्स और पिक्चर में एक ही चीज़ कॉमन है, वो है म्यूजिक। किसी भी तरीके का म्यूजिक तो पिक्चर में और अलग-अलग आर्ट फॉर्म में रहता है, क्योंकि बिना म्यूजिक के पिक्चर और कोई भी आर्ट फॉर्म बिल्कुल डेड बॉडी की तरह होंगी। Both affect our emotions directly, not via the intellect. तो ऑथर कहते हैं ये म्यूजिक ही है जो हमारे इमोशंस को डायरेक्टली अफेक्ट करता है। हम बोलते हैं ना पिक्चर तो फाल-, फालतू थी लेकिन गाने बहुत अच्छे थे। म्यूजिक ने आपको, आपको अफेक्ट किया, आपकी फीलिंग्स को अफेक्ट किया, ना ही इंटेलेक्ट ने। इंटेलेक्ट यानी जो माइंड, जो दिमाग लगाया हुआ है पिक्चर बनाने के लिए, वो सारी चीज़ें आपको इतना अफेक्ट नहीं करेंगे, लेकिन गाने आपको इमोशनली ड्राइव करके ले जाएंगे।
And film is mainly rhythm, it is inhalation and exhalation in the continuous process. तो ऑथर कहते हैं फिल्म एक रिदम की तरह है, इनहेलेशन यानी सांस अंदर लेना, एक्सहेलेशन यानी सांस छोड़ना। तो ऑथर कहते हैं कि हम लोग जो पिक्चरें बनाते हैं वो इनहेल करते हैं, यानी कि हम पहले सब ऑब्जर्व करते हैं, देखते हैं दुनिया में क्या चल रहा है, भाई सास बहू की लड़ाई चल रही है, हस्बैंड वाइफ की प्रॉब्लम है, किस या, या पेरेंट्स एंड बच्चों के ऊपर किस टॉपिक के टॉपिक्स दुनिया में जो असलियत में हो रहा है, इन्हीं टॉपिक्स को ऑब्जर्व करते हैं, फिर इनको इनहेल करते हैं, दिमाग में सोचते हैं, समझते हैं और फिर कहते हैं कि ओके इस टॉपिक पे हम पिक्चर बना सकते हैं, और फिर एक्सहेल करते हैं यानी सांस छोड़ते हैं, यानी कि पिक्चर के फॉर्म में निकाल के प्रेजेंट करते हैं दुनिया के सामने। Ever since childhood, music has been my great source of recreation and stimulation, and I often experience a film or play musically. और म्यूजिक के लिए भी ऑथर सेम चीज़ कहते हैं कि बचपन से ही म्यूजिक मेरे लिए बहुत रिक्रिएशन यानी इंटरटेनमेंट का जरिया रहा है, और स्टिमुलेशन यानी कि act of developing interest and excitement, यानी जब भी मैं अच्छा म्यूजिक सुनता हूँ तो मैं इंटरेस्टेड हो जाता हूँ और मेरे अंदर एक एक्साइटमेंट बढ़ जाता है। तो ऑथर कहते हैं कि जब भी मैं कोई पिक्चर एक्सपीरियंस करता हूँ तो मैं उसको म्यूजिकली फील करता हूँ, म्यूजिक जैसे फील करता हूँ, ताकि वो मुझे समझ में आए और पिक्चर मेरे को इमोशनली हिट करे। फिल्म एंड रिटन लिटरेचर, अब यहाँ से हमारा नया टॉपिक स्टार्ट हो रहा है कि पिक्चर को और film making को कंपेयर करा गया लिटरेचर से यानी कि नॉवेल से। It is mainly because of this difference between film and literature that we should avoid making films out of books. तो ऑथर कहते हैं कि पिक्चरों में और लिखी हुई नॉवेल्स में, किताबों में बहुत डिफरेंस है, बहुत फ़र्क है, और इसी वजह से लिखी हुई नॉवेल्स जो हैं, किताबें, हमको उसकी पिक्चरें नहीं बनानी चाहिए। The irrational dimension of a literary work, the germ of its existence, is often untranslatable into visual terms. तो ऑथर कहते हैं कि जो जर्म है, जो कीड़ा एग्जिस्ट कर रहा है, यानी कि जिस कीड़े से, जिस उपजाऊ कीड़े से एक नॉवल शुरुआत हुई थी, उस जर्म, मतलब जब एक नॉवल लिखी जाती है उसकी शुरुआत, उसकी थॉट प्रोसेस अलग होती है, उसकी कहानी अलग होती है। अगर आप लिखी हुई चीज़ों को विजुअल टर्म्स में यानी कि पिक्चर के फॉर्म में देखने के लिए आप ट्रांसलेट करोगे तो वो अनट्रांसलेटेबल है, वो डिफिकल्ट होगी। And it in turn destroys the special irrational dimension of the film. और, और अगर आपने ऐसा किया तो पिक्चर का जो स्पेशल डायमेंशन है आप उसको सबको डिस्टर्ब कर दोगे, ख़राब कर दोगे, क्योंकि एक नॉवल कम्प्लीटली डिफरेंट चीज़ है और इसको आप ट्रांसलेट करके एक पिक्चर के फॉर्म में नहीं कर सकते, और करोगे भी तो काफ़ी सारी चीज़ें मिसिंग होगी। If despite this we wish to translate something into literary film terms, we must take an infinite number of uh, complicated adjustments, which often bear little or no fruit in proportion to the effort expended. तो ऑथर कहते हैं कि अगर फिर भी जिद करके कुछ फिल्म मेकर्स किताबों को कन्वर्ट करते हैं उस कहानी के पिक्चर में या मूवी में, तो आपको बहुत सारे कॉम्प्लिकेटेड एडजस्टमेंट्स करने पड़ते हैं, बहुत एडजस्टमेंट्स करनी पड़ती है पिक्चर बनाने के लिए, और जिसका रिजल्ट ये निकलता है कि आखिरी में आपको कोई फ्रूट या कोई रिजल्ट मिला ही नहीं जितना आपने एफर्ट एक्सपेंड किया यानी लगाया। जितनी मेहनत लगाओगे उसका कोई रिजल्ट ही नहीं निकलेगा अगर आपने किया भी ज़बरदस्ती ऐसा तो। I myself have never had any ambition to be an author. तो ऑथर कहते हैं मेरा खुद का अगर मैं बात करूं तो कभी कोई ऑथर बनने की यानी कि राइटर, किताबें लिखने की बनने की मेरा कभी कोई लाइफ में एम नहीं था। I do not want to write novels. तो ऑथर कहते हैं मुझे नॉवेल्स, शॉर्ट स्टोरीज, एसेज यानी निबंध, बायोग्राफीज यानी कि खुद के ऊपर कोई कहानी लिखना तो या कोई प्ले, थिएटर के लिए जो प्लेज होते हैं ना, ये सब लिखना मेरा कभी कोई एम्बिशन या मेरा कभी कोई मूड नहीं रहा। I only want to make films. मुझे हमेशा से सिर्फ पिक्चरें बनानी थी। फिल्म्स अबाउट, और किस तरीके की फिल्म्स बनानी थी, कुछ कंडीशंस की, अलग-अलग टेंशन्स के बारे में, अलग-अलग पिक्चर्स के बारे में, अलग-अलग रिदम यानी जिसमें गाने हो, जिसमें मेरी एनर्जी लगे, and characters which are one way to another important to me. और अलग-अलग कैरेक्टर्स यानी अलग-अलग एक्टर्स एंड एक्ट्रेसेस को रोल दूंगा मैं, और उससे रिलेटेड से मुझे हमेशा पिक्चर बनानी थी। और ऑथर कहते हैं ये किसी न किसी तरह से बस मेरे लिए इंपॉर्टेंट है, मेरे को राइटर लेखक नहीं बनना मुझे, ऑथर कहते हैं। The motion picture with its complicated process of birth is my method of saying what I want to my fellow men. I am a filmmaker, not an author. तो ऑथर कहते हैं कि जब एक मोशन पिक्चर यानी सिनेमा की जो पिक्चर हम देखने जाते हैं उसका जो बर्थ होता है यानी जो पिक्चर बनने की जब शुरुआत होती है वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, बहुत सोचना पड़ता है, समझना पड़ता है, स्क्रिप्ट लिखनी पड़ती है, रोल्स डिसाइड करने पड़ते हैं, ये सब बहुत कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें हैं और ये सब चीज़ें मैं करता हूँ। इसीलिए वो अपने फेलो मैन, अपने प्यारे दोस्तों को ये बता रहे हैं कि मैं एक फिल्म मेकर हूँ क्योंकि मैं ये सारी चीज़ें करता हूँ। I am not an author, मैं लेखक नहीं हूँ, मैं किताबें नहीं लिखता हूँ, तो मैं ये सारी चीज़ें करता हूँ क्योंकि मैं फिल्म मेकर हूँ। मैं ये सारी चीज़ें नहीं करता होता, लेखक होता तो मैं ऑथर होता ना। तो ऑथर के कहने का मतलब ये है कि मैं ऑथर नहीं हूँ, मैं एक फिल्म मेकर हूँ, पिक्चरें बनाता हूँ। Thus, the writing of the script is a difficult period but a useful one, for it compels me to prove logically and validity of my ideas. Compels me का मतलब क्या होता है? Helps me to move in a particular direction. एक पर्टिकुलर राह पे चलने के लिए जो आपकी चीज़ हेल्प करती है यानी कंपेल करती है। तो ऑथर कहते हैं कि जो स्क्रिप्ट लिखने का जो प्रोसेस है ये मैं मानता हूँ कि बहुत डिफिकल्ट है, लेकिन ये लिखना बहुत ज़रूरी है, स्क्रिप्ट के बिना काम नहीं चलेगा, क्योंकि ये मेरी हेल्प करेगी कि समझने में, लॉजिकली समझने में कि मुझे किस दिशा, किस डायरेक्शन में जाना है। अब इसके बाद ये डायलॉग आएगा, अब इसके बाद इसकी एंट्री होगी, इसके बाद ये सीन आना है, ये सारी चीज़ स्क्रिप्ट में लिखी होती है। तो ये इंपॉर्टेंट है और मेरे को एक गाइडलाइन की तरह पिक्चर बनाने में हेल्प करती है। क्या? Script. In doing this I am caught in a conflict. Author कहते हैं जब मैं स्क्रिप्ट लिखता हूँ तो मैं कॉन्फ्लिक्ट में पड़ जाता हूँ, यानी दो तरीके के विचार मेरे दिमाग में आते हैं जो आपस में मेल नहीं खाते। और वो क्या विचार होते हैं? A conflict between my need to transmit a complicated situation Through visual images and my desire for absolute clarity. तो ऑथर कहते हैं वो दो थॉट्स ये हैं कि पहला कि जो मैंने सोचा है उसको मुझे विजुअल टर्म्स में ट्रांसमिट करना है, यानी दिखाना है। जो मैंने सोचा है उसको मुझे स्क्रीन पे, सामने पिक्चर पे विजुअली दिखाना है कि लोग मेरे थॉट को देखेंगे कैसा। और दूसरा मेरा थॉट जो उससे बार-बार लड़ाई करता है, इस थॉट से कॉन्फ्लिक्ट में आता है कि मुझे जो भी दिखाना है वो क्लैरिटी से दिखाना है, बिल्कुल डेफिनेट क्लैरिटी कि पब्लिक को समझ में आए वही चीज़ जो मैं सोच रहा हूँ। तो उनको काम भी करना है और इतनी क्लैरिटी से करना है कि लोगों को समझ में। तो ये चीज़, दोनों चीज़ें वो उस वक्त दिमाग में रखते हैं हमारे ऑथर जब वो स्क्रिप्ट लिख रहे होते हैं कि मैं वो सारी चीज़ें लिखूं जो मैंने सोची है और ये जो स्क्रिप्ट में लिख रहा हूँ सामने वाले को समझ में भी आए। I do not intend my work to be solely for the benefit of myself or for the few, but for the entertainment of the general public. Intend यानी कोई चीज़ प्लान करना, सोलली यानी कि only. Okay, the wishes of the public are imperative. Imperative यानी कि इम्पोर्टेंट. ऑथर कहते हैं कि जब मैं काम करता हूँ तो सिर्फ मैंने जो भी प्लान करता हूँ या जो भी मैं काम करता हूँ वो अकेले अपने लिए या अपनी टीम के बेनिफिट के लिए नहीं करता हूँ, मैं जनरल पब्लिक के एंटरटेनमेंट के लिए पिक्चर बनाता हूँ। अगर पब्लिक एंटरटेन हो रही है तो, तो पिक्चर मेरी सक्सेसफुल है, नहीं एंटरटेन हो रही है तो मेरी पिक्चर बनाने का कोई मतलब नहीं है। जो पब्लिक की विशेज़ हैं, यानी पब्लिक की इच्छा है कि वो इस तरीके की कोई पिक्चर देखना चाहते हैं, वो मेरे लिए इम्परेटिव है, यानी कि इम्पोर्टेंट है, और मैं उस तरीके की ही पिक्चर बनाने में मज़ा रखता हूँ। But sometimes I risk following my own impulse, and it has been shown that the public can respond with surprising sensitivity to the most unconventional line of development. Impulse यानी कि a strong desire, अपनी खुद की इच्छा। इन अनकन्वेंशनल यानी कि unusual, not based on generally what is done. तो ऑथर कहते हैं वैसे तो मैं पिक्चर पब्लिक की डिमांड की उनकी इच्छाओं के हिसाब से बनाता हूँ, पर कभी-कभी मैं अपना इम्पल्स, अपनी इच्छा फॉलो करता हूँ कि ऐसे बनाता हूँ मैं पिक्चर, और जब मैं बनाता हूँ तो मुझे बहुत सरप्राइजिंग, अ, लोगों के जो ऑडियंस के मुझे रिस्पॉन्सेज दिखते हैं, क्योंकि मैं वो दिख, वो दिखा रहा हूँ लोगों को जो अभी तक लोगों ने देखा नहीं है, जो यूजुअली लोग देखते आ रहे हैं वैसा नहीं, कोई डिफरेंट दिखा रहा हूँ। तो हो सकता है कभी-कभी पब्लिक के जो रिस्पॉन्सेज होते हैं काफ़ी शॉकिंग होते हैं कि पब्लिक को पसंद नहीं आता कोई नई चीज़ देखना, उनको वही रेगुलर चीज़ें देखनी है जो वो देखना चाहते हैं। तो कभी-कभी ऐसा भी होता है। तो ऑथर ही हमको बता रहे हैं। When shooting begins, the most important thing is that those who work with me feel a definite contact, that all of us somehow cancel out our conflicts through working together. We must pull in one direction for the sake of the work at hand. तो ऑथर कहते हैं जब मैं शूटिंग स्टार्ट करता हूँ तो जितने भी लोग मेरे साथ काम करते हैं, अगर मेरे उनसे कोई कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, कोई मतभेद हैं, तो मैं वो सब खत्म कर देता हूँ, क्योंकि हमारा एक ही, अ, डायरेक्शन में हमें जाना है, हमें एक ही हमारे सामने एम है कि पिक्चर की सक्सेस हो, पिक्चर सक्सेसफुल हो जाए। तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम सब आपस में बिना लड़ाई झगड़े या कॉन्फ्लिक्ट्स के काम करें। तो हम सब एक डायरेक्शन में काम करने की कोशिश करते हैं।
Sometimes this leads a dispute, but the more definite and clear the marching orders, the easier is to reach the goal which has been set. Marching orders क्या होते हैं? Orders given to soldiers. जब सोल्जर्स का जो ट्रूप, जो पूरा ग्रुप होता है, उसको जो ऑर्डर दिए देता है, जो बड़ा जनरल होता है पूरी सोल्जर्स का, उसे हम उन ऑर्डर्स को हम मार्चिंग ऑर्डर्स कहते हैं। तो ऑथर कहते हैं कि कभी-कभी इन ये सब लड़ाई झगड़े आपस में ख़त्म करने के बाद भी कभी-कभी पिक्चर बनते वक्त कोई डिस्प्यूट, कोई लड़ाई झगड़ा हो जाता है लो-, हम लोगों के बीच में, लेकिन मेरे जितने ऑर्डर्स क्लियरली मैं उन लोगों का दूंगा उतना इजी मेरा काम होगा, उतना इजी हम मेरा गोल को अचीव करना होगा कि मेरे को पिक्चर तक पहुंचना है और सक्सेसफुल पिक्चर मेरे को बनानी है। तो मैं अपने ऑर्डर्स इतने क्लियर रखता हूँ कि इजीली सब समझ लें और आपस में लड़े ना। This is the basis for my conduct as director. और यही एक डायरेक्टर होने के नाते मैं कंडक्ट रखता हूँ कि ऑर्डर्स क्लियरली दूँ मैं। And perhaps the explanation of much of the nonsense that has been written about me. तो ऑथर कहते हैं जो फालतू नॉनसेंस न्यूज़ वाले रिपोर्टर्स मेरे बारे में लिखते हैं, जो कि सेलिब्रिटीज़ के बारे में यूजुअली लिखते ही हैं जर्नलिस्ट, कहते हैं उनको भी मेरा यही एक्सप्लेनेशन है कि एक अच्छी पिक्चर बनाता हूँ इसीलिए हूँ क्योंकि मैं ऑर्डर्स बहुत क्लियरली रखता हूँ अपनी टीम के लिए। जितने क्लियर मेरे ऑर्डर्स रहेंगे उतना ईजी मेरा काम रहेगा। While I cannot let myself be concerned with what people think and say about me personally, I believe that reviewers and critics have every right to interpret my films as they like. Critics यानी कि पर्सन या team who finds faults in the movies. जब एक मूवी तैयार होती है तो वो पब्लिक को डायरेक्टली नहीं दिखाई जाती है, वो पहले क्रिटिक्स देखते हैं, यानी कुछ ग्रुप ऑफ पीपल, कुछ टीम देखते हैं, और उनको अगर वो, वो कुछ खामियां अगर निकालते हैं मूवी में तो डायरेक्टर को वो डिलीट करने पड़ते हैं सीन्स या वो डायलॉग्स को हटाने पड़ते हैं, वो सारी चीज़ें। तो ऑथर कहते हैं कि मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि लोग मेरे बारे में क्या सोचते हैं या क्या बोलते हैं, मेरे को उनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जो रिव्यूअर्स हैं, जो मेरी मूवी को रिव्यू देते हैं कि कितनी अच्छी मूवी है, कितनी बुरी मूवी है, या जो क्रिटिक्स हैं जो मेरी, जो क्रिटिसाइज़ करते हैं मेरी मूवी को, यानी कि खामियां निकालते हैं, फॉल्ट्स निकालते हैं मेरी पिक्चर में से, ठीक है, वो उनको जो करना है करने दो, ये उनका राइट है, ये उनका हक है, उनकी जॉब है, उनका खुद का चॉइस है कि वो मेरी फिल्म को कैसे इंटरप्रेट करें, कैसे समझें, ये उनकी चॉइस है। मैंने तो पिक्चर बनानी थी, मुझे, मैंने बना दी। I refuse to interpret my work to others and I cannot tell the critic what to think. Each person has the right to understand a film as he sees it. तो ऑथर कहते हैं कि मैं एक एक को जाके नहीं समझाऊंगा कि पिक्चर का ये मीनिंग निकालो, या मैंने ऐसा सोचा और इस सोच को लेके मैंने पिक्चर में बनाई है, या क्रिटिक्स को जाके नहीं बोलूंगा कि आप गलती मत निकालो क्योंकि ये सोचो आप, मैंने ऐसा सोचा था और पिक्चर बनाई थी, आप भी ऐसा ही सोचो। हर इंसान अपने आप अपने हिसाब से सोचता है जब वो पिक्चर देखता है, और ये उसका राइट है। मैं एक एक को जाके बोलूंगा नहीं। तो ये राइटर के व्यूज हैं।
Either he is attracted or repelled. Picture देखने के बाद या तो इंसान अट्रैक्ट होता है यानी उसको पिक्चर पसंद आती है, या रिपेल होता है कि अरे गंदी पिक्चर, ये उसका चॉइस है। A film is made to create reaction. Film इसीलिए बनाई जाती है ताकि पब्लिक का कुछ ना कुछ रिएक्शन आए, या तो अच्छा रिएक्शन या तो बुरा। If the audience does not react one way or other, it is a indifferent work and worthless. तो ऑथर कहते हैं कि या तो अच्छा, अच्छा रिस्पॉन्स देगी पब्लिक हमें या बुरा, कि पिक्चर अच्छी थी या तो खराब थी। लेकिन इस कंडीशन में कि जब पब्लिक कोई रिस्पॉन्स ही नहीं दे रही, ये बोल ही नहीं रही कि ना अच्छी पिक्चर थी ना बुरी, तब तो आपकी पिक्चर बनाना is worthless and is useless. तब तो आपको पिक्चर बनाना आपका वेस्ट चला गया कि पब्लिक पसंद भी नहीं कर रही, अच्छा तो दूर की बात, बुरा भी नहीं बोल रही, कुछ भी नहीं बोल रही आपकी पिक्चर के बारे में, तो वो सिचुएशन ज़्यादा खराब है। I do not mean by this that I believe in being different at any price. तो ऑथर कहते हैं ये सब कहने का ये मतलब नहीं है कि मैं बहुत डिफरेंट हूँ, मैं बहुत अलग हूँ। A lot has been said about the value of originality and I find this foolish. तो ऑथर कहते हैं ओरिजिनलिटी के बारे में बहुत कहा कहते हैं लोग, बड़े-बड़े हाके मारते हैं, लेकिन मुझे ये फूलिश, बहुत बेवकूफ़पना लगता है। बड़े-बड़े लोग ये बोलते हैं अरे पिक्चर तो वो होनी चाहिए जो ओरिजिनल थॉट पे बनाई जाए, यानी कि ऐसा थॉट कभी किसी के दिमाग में आया ही ना हो। पर मुझे ये सारी चीज़ें बे-, बेवकूफ़पंती लगती है। ऑथर कह रहे हैं इधर you are original और you are not, या तो आप ओरिजिनल हो या आप नहीं हो। It is completely natural for artists to take from and give to each other and to borrow from and experience from one another. तो ऑथर कहते हैं जो आर्टिस्ट होते हैं, जो पेंटर्स होते हैं या जो पिक्चर बनाने वाले, जो भी इस दुनिया में अलग-अलग आर्टिस्ट हैं, ये अलग-अलग चीज़ों को ऑब्जर्व करते हैं, देखते हैं, एक्सपीरियंस करते हैं, फिर वैसा ही काम करते हैं और जो काम कर रहे हैं वो दूसरे आर्टिस्ट में फैला रहे हैं, डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, और क्या। तो इस, अगर मैंने कोई पिक्चर बनाई है, इसका ये मतलब नहीं कि मैंने उसका आइडिया चुरा के पिक्चर बनाई है। हम तो दुनिया में जो ऑब्जर्व कर रहे हैं, देख रहे हैं, वैसी पिक्चर बना रहे हैं और सब में बांट रहे हैं। इसमें ओरिजिनलिटी की क्या, क्या, क्या ही बात है। तो ऑथर ऐसा बोल रहे हैं। In my own life my great literary experience was Strindberg. तो ऑथर कहते हैं मेरी खुद की लाइफ की अगर मैं बात करूं तो मैंने बहुत एक्सपीरियंस, बहुत सीखा है स्ट्रिंडबर्ग से। ये है स्ट्रिंडबर्ग। Who was Strindberg? इनका पूरा नाम ऑगस्ट स्ट्रिंडबर्ग था। He is a Swedish playwright and considered as the father of modern Swedish literature. तो ये स्वीडिश यानी स्वीडन कंट्री के प्ले राइटर रह चुके हैं और फादर ऑफ स्वीडिश लिटरेचर का इनको खिताब दिया गया है। तो ऑथर कहते हैं मैंने इस इंसान से बहुत सीखा है, बहुत एक्सपीरियंस लिया है। There are works of his which can still make my hair stand on end, the people of Hemso for example. तो ऑथर कहते हैं इन्होंने जो काम किया है, जो चीज़ें लिखी हैं ना, वो आज भी मेरा, मेरे सर के बाल खड़े कर देते कि इतना कैसे कोई कैसे सोच सकता है, इतना अच्छा कैसे लिख सकता है। और एग्जाम्पल दिया उन्होंने the people of हेम्सो नाम की किताब का जो इन्होंने लिखी है।
And it is my dream to produce dream play someday. तो ऑथर कहते हैं कि ड्रीम प्ले नाम की ये जो प्ले है ये स्ट्रिंडबर्ग ने ये लिखा है। तो ऑथर कहते हैं ये मेरा सपना है, सपना था कि मैं ड्रीम प्ले, इनका लिखा हुआ प्ले को पिक्चर में कन्वर्ट करूं, ये मेरा सपना था। Olof Molander's production of it in 1934 was for me a fundamental dramatic experience. Olof Molander कौन है? This person is Olof Molander. Who was he? Swedish theatre and film director. Theatre और फिल्म के डायरेक्टर थे स्वीडन कंट्री के ओलोफ मोलैंडर। तो ऑथर कहते हैं कि मेरा सपना था कि मैं, अ, स्ट्रिंडबर्ग द्वारा लिखी गई ये जो ड्रीम प्ले है इसको किसी दिन पिक्चर में कन्वर्ट करूं, लेकिन जब तक मैं करूं करूं ओलाफ, ओलोफ मोलैंडर ने 1934 में बना भी दी इसकी पिक्चर। और जब मैंने वो पिक्चर देखी तो मेरे लिए काफ़ी ड्रामेटिक एक्सपीरियंस था, या-, यानी कि मुझे देख के काफ़ी मज़ा आया और लगा कि कितना ड्रामा है मूवी में, कितने डायलॉग्स हैं, मुझे काफ़ी अच्छा लगा। तो ऑथर के कहने का मतलब है हम अलग-अलग लोगों से सीखते हैं और वही चीज़ करते हैं, इसमें ओरिजिनलिटी वाली क्या बात है। अब न्यू टॉपिक आता है सिग्निफिकेंट पर्सन्स। सिग्निफिकेंट का मतलब क्या होता है? इंपॉर्टेंट। अब इसमें, इस टॉपिक में हम उन सारे इंपॉर्टेंट लोगों के बारे में पढ़ेंगे जो हमारे ऑथर की पूरे करियर लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं, यानी वो, ये वो सारे लोगों के बारे में हम पढ़ेंगे जिन्होंने कहीं ना कहीं हमारे ऑथर की मदद करी है एक अच्छा फिल्म डायरेक्टर बनने में। Okay, on a personal level there are many people who have meant a great deal to me. तो ऑथर कहते हैं अगर मैं अपने पर्सनल लेवल पे बात करूं, बहुत लोगों, लोग हैं जिन्होंने मेरे लिए बहुत कुछ किया है। My father and mother were certainly of vital importance, जिसमें से मेरे फादर और मेरे मदर भी बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं मेरे लिए। Not only in themselves but because they created a world for me to revolt against. Revolt का मतलब क्या होता है? To take action against something. तो ऑथर कहते हैं मेरे माँ बाप ने मेरे लिए एक ऐसा वर्ल्ड क्रिएट करा जिस, जिसको मैं रिवोल्ट करूं, यानी कि ऐसी चीज़ें जो मुझे पसंद नहीं आती थी और मैं उसके अगेंस्ट जाने की कोशिश करता था। In my family there were atmosphere of hearty wholesomeness which I, a sensitive young plant, scorned and rebelled against. तो ऑथर कहते हैं कि मेरे फैमिली में जो एटमॉस्फेयर था वो हार्टी होलसमनेस का था, यानी कि बीइंग चीयरफुल एंड हेल्दी, कि सब बहुत खुश रहते थे, मस्त रहते थे, हेल्दी, खाते पीते मस्त रहते थे। लेकिन मैं सेंसिटिव यंग प्लांट, छोटे प्लांट जैसा छोटा बच्चा जो मैं था, मैं स्कॉर्न करता था, यानी कि मैं इन सब चीज़ों को रिजेक्ट करता था, रिफ्यूज़ करता था, पसंद नहीं आती थी और मैं इन सब चीज़ों के अगेंस्ट रहता था कि अरे इतना क्या बातचीत करना, इतना क्या ही ही हूँ हूँ हा हा करना all time. But that strict middle class home gave me a wall to pound on, something to sharpen myself against. और कहीं ना कहीं इसकी जो फैमिली थी वो काफ़ी स्ट्रिक्ट मिडिल क्लास फैमिली भी थी, तो ऑथर कहते हैं कि क्योंकि मेरी फैमिली मिडिल क्लास थी, काफ़ी स्ट्रिक्ट थी, उन्होंने मुझे पाउंड ऑन करने का मौका दिया, यानी क्लाइंब करने का, लाइफ में कुछ परफॉर्म करने का मौका दिया ताकि मैं अपने आप को शार्प कर पाऊँ, ताकि मैं अपने आप को बहुत तेज़ कर पाऊँ, माहिर कर पाऊँ अपनी फील्ड में। At the same time they taught me a number of values. और कहते हैं इसी वक्त मेरे फैमिली ने मुझे बहुत वैल्यूज़, बहुत संस्कार भी दिए। उन्होंने मुझे एफिशिएंसी बताया कि कैसे काम अच्छे से करना है, पंक्चुअलिटी बताया कि टाइम पे कैसे हर जगह पहुंचना है, a sense of financial responsibility ये तक बताया कि पैसे को कैसे हैंडल करना है, अंधाधुंध खर्च नहीं करना है। विच मे बी बॉजवा, इस वर्ड को प्रोनाउंस करते हैं bourgeois, but are nevertheless important to an artist. Bourgeois का मीनिंग होता है कैरेक्टरिस्टिक ऑफ मिडिल क्लास, एक ऐसी क्वालिटी जो यूजुअली मिडिल क्लास फैमिली में होती है कि पैसा बचाओ, टाइम पे उठो, टाइम पे सो, अच्छे से काम करो। तो ऑथर कहते हैं कि ये सब मेरे लिए बहुत बोझवा था, यानी कि काफ़ी मिडिल क्लास टाइप का लगता था मुझे, लेकिन एक आर्टिस्ट के लिए ये सारी क्वालिटीज़ कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंस रखती है। They are part of the process of setting oneself severe standards. तो ऑथर कहते हैं अपने स्टैंडर्ड्स सेट करने के लिए ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। Today as a film maker I am conscientious, hard working and extremely careful. तो ऑथर कहते हैं कि आज एक फिल्म मेकर हूँ, मैं पिक्चरें बनाता हूँ और मैं एक कॉन्सेंशियस इंसान हूँ, यानी कि द यानी कि विश टू वर्क वेल, यानी कि हमेशा ये इच्छा रखता हूँ कि मैं अच्छा काम करूँ, बहुत मेहनती हूँ मैं और एक्सट्रीमली केयरफुल हूँ, बहुत ध्यान से पिक्चरें बनाता हूँ। My films involve good craftsmanship, मेरी पिक्चरें अच्छी क्राफ्ट्समैनशिप इन्वॉल्व करती हैं। क्राफ्ट्समैनशिप यानी कि the quality of work done by hand. जब आप हाथ की कारीगरी करते हो तो वो बहुत महंगी होती है, बहुत एक्सपेंसिव होती है और वो काफ़ी अच्छी होती है। मशीन से जो चीज़ नहीं बनाई जाती काफ़ी ऑथेंटिक होती है। तो ऑथर कहते हैं कि मैं समझो ऐसा काम कर रहा हूँ जैसे क्राफ्टमैन, जैसे एक एक चीज़ हाथ से मेहनत से कर रहा हूँ, और मेरी pride and my pride is the pride of good craftsmanship. और अगर मैं अपने आप पर प्राइड करता हूँ, गुरूर है अगर मुझे अपने ऊपर पॉजिटिव वे में, तो वो इसीलिए ही है कि मैं एक अच्छा क्राफ्ट्समैन हूँ, यानी एक अच्छा कारीगर हूँ जो अपनी पिक्चर को बहुत अच्छे से बनाता हूँ, कोशिश करता हूँ कम पैसों में ज़्यादा अच्छी चीज़ बनाऊँ। Among the people who have meant something in my professional development is Torsten Hammerin of Gothenburg. तो ऑथर अब एक दूसरे इंसान के बारे में बता रहे हैं, वो है टॉर्स्टन हैमरिन। ये रहे Torsten Hammerin. He was a Swedish actor. ये स्वीडन कंट्री के काफ़ी फेमस एक्टर रह चुके हैं। तो ऑथर कहते हैं कि मेरे प्रोफेशनल डेवलपमेंट में एक इस इंसान ने भी मेरा बहुत आ, मदद करी है। और ये कहाँ के रहने वाले थे? गॉथनबर्ग नाम की जगह के रहने वाले थे और ये जगह भी स्वीडन में ही थी।
I went there from Helsingborg, where I had been head of the municipal theatre for 2 years. I had no conception of what theatre was. Hammarén taught me during the 4 years I sta-, stayed in Gothenburg. तो ऑथर कहते हैं कि टॉर्स्टन हैमरन गॉथेनबर्ग में रहते थे। उस वक्त मैं भी 4 साल के लिए गॉथेनबर्ग में रहा और ये वही 4 साल हैं जब मुझे टॉर्स्टन ने क्या सिखाया, थिएटर के बारे में सिखाया, काफ़ी कुछ चीज़ें सिखाई और मुझे बताया कि थिएटर में प्ले कैसे बनाए जाते हैं, ऑल these things, theatre का काफ़ी कुछ बताया। और इन्होंने मेरी इतनी मदद करी कि उसके बाद, अ, हेल्सिंगबोर्ग नाम की जगह जो स्वीडन में ही है, यहाँ पर मुझे सिलेक्ट कर दिया गया। मुझे, मुझे इन्होंने, अ, म्युनिसिपल थिएटर में 2 साल के लिए मुझे हेड, अ, मुझे हेड म्युनिसिपल थिएटर बना दिया। तो ऑथर कहते हैं क्योंकि मुझे टॉर्स्टन हैमरन ने इतना सिखाया, उसके बाद हेल्सिंगबोर्ग नाम की जगह पे मुझे 2 साल के लिए हेड ऑफ म्युनिसिपल थिएटर बना दिया गया। मैं इतना अच्छा हो गया कि मुझे हेड बना दिया। तो इस इंसान ने भी मेरी बहुत मदद करी है professionally. Then when I made my first attempt at film, Alf Sjoberg, uh, who directed Torment, taught me a great deal. तो ऑथर कहते हैं कि जब मैं पहली पहली बार अपनी पिक्चर बनाने लगा तो उस टाइम एल्फ सोजोबर्ग, ये रहे Alf Sjoberg, he is a Swedish theatre actor, ये थिएटर के एक्टर रह चुके हैं। इन्होंने भी मुझे बहुत कुछ सिखाया और ये टॉर्मेंट पिक्चर के डायरेक्टर रह चुके हैं। And there were Lawrence Malmstead who really taught me film making from scratch after my first unsuccessful film. तो ऑथर कहते हैं कि जब मेरी पहली पिक्चर मैंने बनाई थी तो वो अनसक्सेसफुल गई थी, फ्लॉप गई थी मार्केट में। तो उ-, उसके बाद लॉरेन मामस्टेड, ये रहे Lawrence Malmstead, Who was he? He was a Swedish film producer, काफ़ी फेमस फिल्म प्रोड्यूसर रह चुके हैं। इन्होंने बहुत कुछ सिखाया इसको कि स्क्रैच, स्क्रैच यानी बिल्कुल बिगिनिंग से, शुरुआत से कैसे पिक्चर बनाई जाती है और एंड तक कैसे ख़त्म होती है, इन्होंने सब कुछ सिखाया हमारे ऑथर को। तो काफ़ी सारे लोगों ने इनको प्रोफेशनली हेल्प करी है। Among other things I learned from Malmstead is the one unbreakable rule. Malmstead, कौन थे मामस्टेड? ये है मॉम-, मामस्टेड। इन्होंने बहुत सारी चीज़ें सिखाई हमारे ऑथर को और उसमें से एक अनब्रेकेबल रूल सिखाया, यानी एक ऐसा रूल बोला, सिखाया कि इसको कभी तोड़ना नहीं। क्या था वो? You must look at your own work very coldly and clearly. ये बोला था कि अपना काम जो भी कर रहे हो उसको बहुत ध्यान से और क्लियरली देखना। You must be a devil to yourself in the screening room when watching the day's rushes. तो ऑथर कहते हैं कि इन्होंने मुझे बताया था कि जब स्क्रीनिंग रूम, स्क्रीनिंग रूम वो रूम होता है जब पिक्चर तैयार होने के बाद आप कुछ थोड़े से लोगों को, अपने अपने कुछ इंपॉर्टेंट लोगों को पिक्चर दिखाते हो और बोलते हो कि थोड़ी गलतियाँ वलतियाँ बताओ मुझे, वो स्क्रीनिंग रूम होता है। तो ऑथर कहते हैं कि जब आप अपना काम करो तो बहुत ध्यान से अपने काम को देखो और स्क्रीनिंग रूम में जब बैठो तो उस टाइम अपने लिए डेविल बन जाओ, अपने लिए खुद ही राक्षस बन जाओ कि नहीं ये गलत हुआ तो उसको फिर से पूरा सही करो, भले कितनी मेहनत लग जाए, कुछ भी हो जाए, पर उस वक्त अपने लिए डेविल बन जाओ और जितने चेंजेस हो करना। I know बहुत मेहनत लगेगी बट फिर भी करना।
Then there is Herbert Grevenius, one of the few who believed in me as a writer. फिर एक दूसरे इंसान के बारे में बता रहे हैं, वो हर्बर्ट ग्रेवेनस, ये रहे आपके Herbert Grevenius. He was a Swedish screen writer, ये स्क्रीन राइटर थे स्वीडन कंट्री के। ऑथर कहते हैं यही वो इंसान थे जिन्होंने मेरे अंदर as a writer, as a लेखक मेरे में बहुत बिलीव किया कि नहीं तुम कर सकते हो। I had trouble with script writing and was reaching out more and more to the drama. तो ऑथर कहते थे कि मेरे को स्क्रिप्ट लिखने में बहुत दिक्कत जाती थी, तो मैं कोशिश करता था अलग-अलग लोगों तक पहुंचूं, सीखूं, समझूं, नहीं समझ में आता था तो ड्रामा, ड्रामाज में घुस जाता था कि चलो कोई ड्रामा ही कर लेता हूँ। फिर डायलॉग, ड्रामा टू डायलॉग, ये सारी चीज़ें समझने लगता था जब मुझे स्क्रिप्ट नहीं लिख पाता था मैं। As a means of expression he gave me a great encouragement. और यही वो इंसान थे जिन्होंने मुझे बहुत इंकरेज किया और फिर मुझे सिखाया कि कैसे एक अच्छी स्क्रिप्ट लिखी जाती है। Finally there is Carl Anders Dymling, अब माय प्रोड्यूसर। फिर फाइनली आखिरी में कौन से इंपॉर्टेंट इंसान के बारे में बात कर रहे हैं, वो कार्ल एंडर्स डाइमलिंग, जो कि ये हैं। बोलते हैं कि ये मेरे प्रोड्यूसर हैं मेरी पिक्चर के। He is crazy enough to place more faith in the sense of responsibility of a creative artist than in calculations of profit and loss. तो ऑथर कहते हैं कि मेरे प्रोड्यूसर इतने क्रेजी हैं, वो किसी भी इंसान में फेथ यानी विश्वास दिला सकते हैं कि नहीं नहीं तुम कर सकते हो, उम्मीद मत हारो, डोंट लूज होप, कर सकते हो। पिक्चर में से कितना प्रॉफिट निकलेगा कितना लॉस निकलेगा वो बात की बात है इनके लिए, लेकिन पहले तो इंसान में ये फेथ दिखाते कि नहीं यू कैन डू दिस, और इन्होंने मेरे अंदर बहुत फेथ दिखाया, ऐसा ऑथर कहते हैं। I am thus able to work with an integrity that has become the very air to breathe and one of the main reasons I do not want to work outside of Sweden. तो ऑथर कहते हैं आज मैं जो भी काम कर रहा हूँ बहुत इंटीग्रिटी यानी ऑनेस्टी, बहुत सच्चाई से और मेहनत से कर रहा हूँ, और यही एक चीज़ है जो मेरे अंदर है कि मैं ऑनेस्ट हूँ अपने काम के प्रति। और एक रीज़न ये भी है कि मुझे इसीलिए स्वीडन नाम की कंट्री के बाहर काम नहीं करना, क्योंकि यहाँ का एनवायरनमेंट, यहाँ पे रहने वाले इतने अच्छे अच्छे लोग, ये हमेशा मेरी मदद के लिए तैयार रहते हैं और मैं इसमें कंफर्टेबल हूँ। The moment I lose this freedom I will cease to be a film maker. तो ऑथर कहते हैं जैसे ही मैं ये फ्रीडम या आज़ादी खो बैठूंगा कि किसी को भी जाके अपनी मदद से पूछूं, कहीं भी जाके इन्वायरमेंट को एंजॉय करूं, अगर मैंने फ्रीडम अपनी खो दी तो I will cease to be a film maker, यानी कि कम टू एन एंड, यानी कि मैं फिल्म मेकर नहीं रहूँगा, फिर मेरे को अपनी film making बंद करनी पड़ेगी। Because I have no skill in the art of compromise. तो ऑथर कहते हैं कॉम्प्रोमाइज़ करने का जो ये आर्ट है जो आजकल बहुत लोगों में बढ़ गया है कि ठीक है कॉम्प्रोमाइज़ कर लेंगे, ठीक है, मेरे अंदर ये आर्ट नहीं है, मैं लाइफ में कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करूँगा, मैं हमेशा काम बेस्ट करूँगा।
My only significance is the world of film lies in the freedom of my creativity. तो ऑथर कहते हैं कि मेरा सिर्फ एक इंपॉर्टेंट एक ही चीज़ है मेरी लाइफ में, फिल्म की वर्ल्ड में, फिल्म की दुनिया में, कि मेरे पास फ्रीडम ऑफ माई क्रिएटिविटी, यानी कि जो भी मैं क्रिएटिविटी कर रहा हूँ, मैं एक बहुत क्रिएटिव इंसान हूँ, अपनी पिक्चर में बहुत क्रिएटिविटी डालता हूँ, तो अपनी क्रिएटिविटी के लिए मेरे को आज़ादी है कि मैं जो चाहूँ करूँ, और ये स्वीडन में पॉसिबल है। तो कहते हैं कि इसीलिए मैं स्वीडन में करूँगा काम और स्वीडन के बाहर नहीं जाऊँगा। ओके, फिर एक न्यू टॉपिक आता है यहाँ पे, the tight rope of film making. Now what is a tight rope? The person which you could see, जो इस तरह किसी रस्सी पे से चलता है, बैलेंस करता है, अपने आप को गिरने नहीं देता, तो ये एक टाइट रोप है। तो कह रहा है फिल्म बनाना आसान नहीं है। जैसे ये इंसान बहुत हर एक चीज़ बैलेंस करके लेडी चल रही है, एक रस्सी पे चल रही है, फिल्में बनाना हमारे लिए इस टाइट रोप के बराबर ही है। यानी हमको बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती है, बहुत सारी चीज़ें समझनी पड़ती है, कई लीगल चीज़ें भी देखनी पड़ती है फिल्म बनाते वक्त। तो इतना ही बैलेंस करनी पड़ती है हर चीज़, और इतनी ही हमारे साथ डिफ़िकल्टीज होती है एक पिक्चर बनाने के लिए। तो वो सारी चीज़ें हम आज इस टॉपिक में पढ़ेंगे। Today the ambitious film maker is obliged to walk a tight rope without a net. तो ऑथर कहते हैं कि आज जो एम्बिशियस फिल्म मेकर है, जिनको film making की लाइन में बहुत काम करना है, वो ऑब्लाइज्ड है, यानी कि वो उनके ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो समझो एक टाइट रोप के ऊपर चल रहे हैं विदाउट नेट, यानी जो नीचे नेट रहती है ना इस तरीके की, ऐसे नेट रहती है कि अगर बाई चांस कोई गिर जाए तो इसके ऊपर गिरे, कोई प्रॉब्लम ना आए। तो फिल्म मेकर्स की लाइफ आजकल ऐसी हो गई कि उनको टाइट रोप के ऊपर चलना और ये नेट भी नहीं रहेगी नीचे, ऐसी लाइफ हो गई उनकी। He may be a conjurer but no one conjures a producer. तो ऑथर कहते हैं कि ठीक है, वो बड़ा कॉन्जूरर होगा, बड़ा मैजिकल इंसान होगा, पब्लिक को बेवकूफ़ बना के कुछ भी दिखा के, पिक्चर दिखा के पैसा कमा ले, लेकिन आप बेवकूफ़ किसको नहीं बना सकते? अपनी फिल्म के प्रोड्यूसर को नहीं बना सकते आप बेवकूफ़। The bank director of the theatre, जिस थिएटर में जो आप काम करो उधर का जो बैंक डायरेक्टर है आप उसको बेवकूफ़ नहीं बना सकते। The bank, sorry, the bank director और the theatres of the owners, the theatre owners. तो ऑथर का कहने का मतलब है कि आप पब्लिक को बेवकूफ़ बना सकते हैं डायरेक्टर, लेकिन खुद की पिक्चर के जो प्रोड्यूसर हैं, जो बैंक के डायरेक्टर हैं और जो थिएटर, जिस थिएटर में आपका प्ले चल रहा है उसके जो ओनर्स हैं उनको आप बेवकूफ़ नहीं बना सकते। किस कंडीशन में बेवकूफ़ नहीं बना सकते? When the public refuses to go the go and see a film and lay down the money by which producer, bank director, theatre owner and the conjurer can live. तो ऑथर कहते हैं आपने पिक्चर दिखाई, पब्लिक को पसंद आई, पब्लिक ने टिकट्स के बहुत पैसे खर्च किए और आपने बहुत पैसा कमाया, लेकिन अगर आपने कोई पिक्चर बनाई है और पब्लिक आपकी पिक्चर देखना ही नहीं चाहती, टिकट के पैसे खर्च ही नहीं करना चाहती, तो वो जो टिकट का पैसा है जिसका, जिससे आपके प्रोड्यूसर का, आपके बैंक डायरेक्टर का, थिएटर ओनर का और खुद आपका कंजूरर यानी खुद जो फिल्म मेकर है उसका घर चल रहा है, अगर वो पैसा देना ही नहीं चाहती, उस कंडीशन में आप अपने प्रोड्यूसर, बैंक डायरेक्टर और थिएटर ओनर को बेवकूफ़ नहीं बना सकते। क्या एक्सप्लेनेशन दोगे उनको कि आपकी पिक्चर नहीं चली, पैसा नहीं आया, खुद क्या कमाओगे और दूसरों को क्या प्रॉफिट्स दोगे? वो सब तो आपके ऊपर चढ़ाई करेंगे ना।
The conjurer may then be deprived of his magic wand. Deprived यानी कि डिसएडवांटेज। तो कॉन्जूरर यानी वो इंसान जो मैजिकल ट्रिक्स करता है। तो ऑथर कहते हैं इस केस में जो कॉन्जूरर है, जो फिल्म मेकर है, मान लो अगर उसका कोई मैजिक वॉन्ड, कोई जादू की छड़ी है, इमेजिनेटिव जादू की छड़ी जिससे उसको लगता है कि अरे मैं तो कुछ भी कर सकता हूँ, इस केस में उसकी जादू की छड़ी भी काम नहीं करेगी। I would like to be able to measure the amount of talent, initiative and creative ability which has been destroyed by the film industry in the in its ruthless efficiency sausage, sausage machine. तो ऑथर कहते हैं कि जितना हमारी इंडस्ट्री में टैलेंट है, इनिशिएटिव लोग लेना चाहते हैं काम करने के लिए, कितनी क्रिएटिव एबिलिटी है लोगों के अंदर, कितना ज़्यादा क्रिएटिव दिमाग चलता है लोगों का, ये सब पूरी फिल्म इंडस्ट्री ने सबने मिलकर डिस्ट्रॉय कर लिया है रूथलेसली, यानी कि विदाउट पिटी। लोग, लोगों, लोग एक दूसरे पर बिल्कुल दया भी नहीं खा रहे और बिल्कुल ये सारी चीज़ें डिस्ट्रॉय कर रहे हैं फिल्म इंडस्ट्री में, जैसे सॉसेज, सॉसेज मशीन हो। Now what is a sausage machine? ये जो मशीन आप देख रहे हो इसको सॉसेज मशीन कहते हैं। इसमें क्या करते हैं, बड़े-बड़े मीट के पीसेस डालते हैं और अंदर कटर्स होते हैं। बहुत बेरहमी से वो मीट को कट करके इस तरीके के बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट, अ, मीट फॉर्म निकालते हैं और उसके सॉसेज यानी हिंदी में बोले तो टिक्कियाँ बना के रख देते, फिर उसको आप फ्राई करके खाओ, फ्रोजन करके रखो, कुछ भी रखो। तो जिस बेरहमी से मीट को एक सॉसेज मशीन कट करके इस तरीके से इसका भुर्जा बना देती है, कचूमर निकाल देती है लिटरली, उसी तरीके से जो इंडस्ट्री में लोग हैं, जिन जो बहुत टैलेंटेड हैं, जो जो बहुत क्रिएटिव है, उनका बिल्कुल हालत ख़राब कर दी है पूरी फिल्म इंडस्ट्री ने मिलके। What was play to me once has now become a struggle. तो ऑथर कहते हैं जो काम मेरे लिए बिल्कुल खेल के बराबर हुआ करता था कभी, आज मेरे लिए बहुत स्ट्रगल, बहुत मेहनत का काम हो गया है। इंडस्ट्री में हर चीज़ इजीली नहीं मिल रही। Failure, criticism, public indifference all hurt more today than yesterday. तो ऑथर कहते हैं अगर हम लोग फेल हो जाते हैं यानी कि नाकामयाब होते हैं कोई अच्छी पिक्चर बनाने में, क्रिटिसिज्म, लोग हमें क्रिटिसाइज करते हैं कि कितनी घटिया पिक्चर थी, पब्लिक इंडिफरेंस, पब्लिक कोई हमारी मान लो इंडिफरेंट है, आधी पब्लिक पसंद कर रही है, आधी पसंद ही नहीं कर रही, ये सारी चीज़ें आज के डेट में ज़्यादा हर्ट करती हैं जितना पहले किया करती थी। The brutality of the industry is undisguised, yet that can be an advantage. Brutality यानी क्रूअल्टी एंड अनडिस्गाइज्ड यानी कि ऑब्वियस। तो ऑथर कहते हैं कि जो फिल्म इंडस्ट्री है ये, ये बहुत क्रूअल हो गई है और ऑब्वियसली इंडस्ट्री एक दूसरे के लिए सही बिहेव नहीं कर रही। तो ऑथर कहते हैं ये सब बुरा तो है, लेकिन अगर चाहो आप फिर भी सक्सेसफुल होना तो आप इसको एक एडवांटेज की तरह ले सकते हो, इसको एक पॉजिटिव वे में अपने लिए ले सकते हो।
So much for people and the film business. तो ऑथर कहते हैं कि लोगों के लिए कितना कुछ करने के लिए है इस पूरी फिल्म बिजनेस में। I have been asked as a clergyman's son about the role of religion in my thinking and film making. Clergyman कौन होता है? क्लर्जीमैन होता है प्रीस्ट, जो फादर होता है आपके, अ, चा-, चर्च में जो पादरी होता है उसको आप क्लर्जीमैन कहते हो। तो ऑथर कहते हैं कि मुझे कई बार लोगों ने पूछा कि आपकी लाइफ में रिलीजन का क्या रोल है और उसको आप अपनी film making में, पिक्चरें बनाने में कैसे यूज करते हो। To me religious problems are continuously alive. तो ऑथर कहते हैं मेरे लिए जो रिलीजन से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है वो हमेशा ही जिंदा रही, कभी खत्म नहीं हुई। I never cease to concern myself with them. और ऑथर कहते हैं कि I never seize यानी I never come to an end to concern myself with them, यानी हमेशा कुछ ना कुछ रिलीजियस चीज़ें मेरे दिमाग में चलते ही रहती हैं। It goes on every hour of every day, हर दिन के हर घंटे में कुछ ना कुछ रिलीजियस प्रॉब्लम मेरे दिमाग में रहती है। Yet this does not take place on the emotional level but on an intellectual one. तो ऑथर कहते हैं पर इस चीज़ को मैं इमोशनली अपने ऊपर हावी नहीं होने देता, मैं इसको इंटेलेक्चुअली यानी कि बहुत इंटेलिजेंटली दिमाग से इस रिलीजियस चीज़ों को अपनी फिल्मों में लगाता हूँ, दिमाग यूज़ करता हूँ, इमोशनल बेवकूफ़ नहीं बनता हूँ मैं। Religious emotion, religious sentimentality is something I got rid of long ago, I hope. तो ऑथर कहते हैं ये जो रिलीजन से रिलेटेड इमोशन है, सेंटिमेंटैलिटी यानी जो मेरे भावनाएँ हैं रिलीजन से रिलेटेड, इन सबसे मैं रिड हो चुका हूँ, यानी इन सबसे को, इन सबको तो मैं बहुत पीछे छोड़ के आ चुका हूँ। फिर वो कहते हैं I hope, उम्मीद है शायद छोड़ चुका हूँ, यानी कहीं ना कहीं अभी भी रिलीजियस चीज़ें उनके दिमाग में कई सारी हैं क्योंकि उनके फादर एक प्रीस्ट रहा करते थे। The religious problem is an intellectual one to me. तो ऑथर कहते हैं जितनी भी रिलीजियस प्रॉब्लम्स है वो मेरे लिए इंटेलेक्चुअल चीज़ें हैं। इंटेलेक्चुअल यानी कि जो चीज़ें आप माइंड से, दिमाग से करते हो। Okay, the relationship of my mind to my intuition. तो ऑथर कहते हैं मेरा रिलेशनशिप मेरे माइंड से मेरा इंट्यूशन का है। आपके माइंड में कोई चीज़ें हैं लेकिन आपका इंट्यूशन, आपका अंतरात्मा कहती नहीं यार ऐसा नहीं, ऐसा होगा, ऐसा होगा, और वो चीज़ हो जाती है। तो हम कहते हैं ना यार मेरा इंट्यूशन कह रहा है ऐसा नहीं होगा। तो ऑथर कहते हैं जो चीज़ें मेरे माइंड में है और जो चीज़, जो चीज़ों को, जिन चीज़ों का मैं इंट्यूशन करता हूँ, इन दोनों का रिलेशनशिप बहुत है। मैं कभी-कभी समझ ही नहीं पाता कि जो मैं सोच रहा हूँ वो कुछ उल्टी हो जाती, क्योंकि इंट्यूशन कुछ और कहता है कि नहीं ऐसा नहीं ऐसा होगा। The result of this conflict, अब दिमाग का और इंट्यूशन का जो ये कॉन्फ्लिक्ट, जो विचार नहीं मिल रहे, इस कॉन्फ्लिक्ट का, इस मतभेद का जो रिजल्ट होता है is usually some kind of tower of Babel, और ये टावर ऑफ बैबल बन जाता है। अब इस पॉइंट को आप ध्यान से समझिए।
ये जो आप टावर देख रहे हैं ये टावर ऑफ बैबल है। क्या है ये? A story in which God divides people with different languages so that they cannot reach heaven with the help of this tower. बहुत पुरानी पौराणिक कथा थी, सब इंसानों को एक ही लैंग्वेज आती थी। तो इंसानों ने सोचा कि हम ये बहुत बड़ा टावर बनाते जाएंगे, बनाते जाएंगे, बनाते जाएंगे और फाइनली हम हेवन यानी स्वर्ग तक पहुंच जाएंगे और भगवान से मिलेंगे। फिर भगवान ने सोचा अगर ये सब स्वर्ग तक पहुंच गए तो दुनिया खत्म, सब मुझे जान जाएंगे। तो भगवान ने सबको अलग कर दिया और सबको अलग-अलग भाषाएं दे दी ताकि ये लोग आपस में कम्युनिकेट ही ना कर पाएं, अलग-अलग जगहों पे चले जाएं और ये टावर तैयार होके ऊपर हेवन तक पहुंचे ही ना। अब ये जो कहानी है ये फालतू की कहानी है, ये पूरा पौराणिक कोई कहानी है, असली में है नकली है किसी को नहीं पता। तो जैसे हम ये कहानी सुनते हैं और हमें विश्वास नहीं आता, समझ नहीं आता, हमें फालतू लगती है या हमें बेसिकली समझ ही नहीं आता कि क्या कहानी है ये, है ना। तो इस टावर, टावर ऑफ बाबेल की कहानी वो है। तो इस टावर ऑफ बाबेल को कंपेयर किया है ऑथर ने उस कॉन्फ्लिक्ट से जो उनके माइंड और इंट्यूशन से होता है, कि जो वो सोचते हैं और जो वो उनका इंट्यूशन निकलता है। ऑथर कहते हैं ये जो, ये जो कॉन्फ्लिक्ट, ये जो हमेशा दिमाग कुछ कह रहा है, दिल में कुछ आ रहा है कि हाँ ऐसा नहीं ऐसा होगा, इसका रिजल्ट हमेशा टावर ऑफ बाबेल निकलता है। जैसे टावर ऑफ बाबेल में समझ में नहीं आता कि कहानी क्या है भाई, ऐसा कोई गॉड थोड़ी कर सकते हैं। तो वैसे ही इस कॉन्फ्लिक्ट का रिजल्ट ये निकलता है कि समझ ही नहीं आ रहा, अनअंडरस्टैंडेबल, अनअंडरस्टैंडेबल कि समझ नहीं आ रहा कि कॉन्फ्लिक्ट का क्या रिजल्ट है। Okay, philosophically there is a book which was a tremendous experience for me, Iono Kaila Psychology of the Personality. तो ऑथर कहता है अगर आप फिलोसॉफी की बात करें, लोगों के आइडियोलॉजीज के बारे में अगर बात करें, तो एक बुक थी जो मेरे लिए काफ़ी ट्रिमेंडस एक्सपीरियंस, मेरे लिए काफ़ी एक्सपीरियंस दिया उस किताब ने, मुझे काफ़ी सिखाया। इयोना कायला नाम की लेडी ने साइकोलॉजी ऑफ द पर्सनालिटी नाम की बुक लिखी थी। ये बुक काफ़ी काम की थी हमारे ऑथर के लिए। He, uh, he's not a lady, I mean he was a man. His thesis that man lives strictly according to his needs, negative and positive, was shattering to me, but terribly true, and I built on this ground. Shattering me यानी कि shocking and upsetting. कोई चीज़ सुन के आप जब शॉक होते हो और फिर अपसेट होते हो, दुखी होते हो कि अरे यार ये क्यों मतलब। तो ऑथर कहते हैं कि इस किताब में लिखा था इस ऑथर ने कि इंसान जो भी करता है स्ट्रिक्टली करता है। अब वो पॉजिटिव कर रहा है, नेगेटिव कर रहा है, जो भी कर रहा है वो अपनी नीड्स, अपनी ज़रूरतों के लिए कर रहा है। उस इंसान की जैसी ज़रूरत होगी वैसा वो इंसान काम करेगा, अच्छा बुरा किसी का मर्डर भी कर देगा, कुछ भी करेगा, लेकिन जो भी करेगा अपनी ज़रूरतों के हिसाब से करेगा।
ये बात पढ़ के ऑथर काफ़ी शैटर, काफ़ी शॉक और अपसेट हो रहे थे कि क्यों यार, मतलब कोई भी काम करने के लिए आप किसी भी बुरी हद तक भी चले जाओगे क्या। लेकिन मैं अप, लेकिन ये बात जो भी है ये है तो सही बात ना, ये है तो ट्रू। तो ऑथर कहते हैं and I built on this ground, और मैं इसी ग्राउंड यानी इसी बेसिस पे अब चलता हूँ कि जैसी मेरी ज़रूरत होगी काम मैं वैसा करूँगा। ऑब्वियसली लोगों का मर्डर तो नहीं करूँगा, बट जैसी मेरी ज़रूरत होगी मेरी फिल्म लाइन में मैं वैसा काम करूँगा ज़रूरत के हिसाब से, अकॉर्डिंग टू माई नीड्स। अब न्यू टॉपिक आता है इसी चैप्टर में, वो है कैथीड्रल बिल्डिंग। अब कैथीड्रल क्या होता है? जो बड़ी बड़ी चर्चेज होती हैं क्रिश्चियंस की उनको हम कैथीड्रल्स कहते हैं, और जो छोटी छोटी चर्चेज होती हैं उनको कहते हैं चैपल्स। तो यहाँ पे कैथीड्रल बिल्डिंग टॉपिक स्टार्ट हो रहा है, इसके अंदर हम देखते हैं कि कैसे और कौन सी कैथीड्रल का यहाँ पे मेंशन हुआ है। People ask what are my intentions with my films, my aims. तो ऑथर कहते हैं कि लोग मुझसे कई बार पूछते हैं कि फिल्मों से रिलेटेड आपके एम्स, लाइफ में जो आपके गोल्स हैं उसके आपके क्या इंटेंशंस हैं, कैसे आप अपने गोल्स को पूरा करते हो। It is a difficult and dangerous question and I usually give an evasive answer. तो ऑथर कहते हैं ये बहुत डिफिकल्ट और मेरे लिए डेंजरस क्वेश्चन है, और जब भी मुझसे सवाल पूछा जाता है मैं इसका एक इवेसिव आंसर देता हूँ। Evasive answer, what do you mean by evasive answer? Avoiding and dodging, यानी कि बेसिकली मैं इस क्वेश्चन को अवॉइड करता हूँ और डॉज, डॉजिंग यानी घुमा फिरा के आंसर देता हूँ इस क्वेश्चन का। I try to tell the truth about the human condition, the truth as I see it. तो ऑथर कहते हैं मेरी, मेरी इच्छा तो बहुत होती है कि मैं इस क्वेश्चन का उनको सही जवाब दूं कि ह्यूमन कंडीशन कैसी है आज के डेट में और उस हिसाब से मेरे गोल्स हैं, लेकिन फिर मैं नहीं बोलता हूँ। This answer seems to satisfy everyone but it is quite not correct. तो जब भी मैं ये आंसर देता हूँ लोग सेटिस्फाई तो हो जाते हैं, बट मेरा ये आंसर ज़्यादा सही है नहीं। I prefer to describe what I would like my aim to be. तो ऑथर कहते हैं कि मैं कोशिश ये करता हूँ कि मैं उनको पूरा बताऊँ कि मेरा एक्चुअली लाइफ में एम, मेरा लाइफ में गोल क्या है, लेकिन मैं बताता नहीं हूँ। There is an old story of the Cathedral of Chartres was struck by lightning and burnt to the ground. अब यहाँ पे कैथीड्रल, ये बड़ी चर्च की जो मेन स्टोरी है, यहाँ पे आते हैं हमारे ऑथर, ये है कैथीड्रल ऑफ चार्ट्रेस, ठीक है, लोकेटेड इन फ्रांस। ये एक बड़ी कैथीड्रल है जो फ्रांस में। तो ऑथर कहते हैं एक पुरानी कहानी है इस कैथीड्रल के बारे में कि it was struck by lightning and burnt to the ground, कि एक बहुत बड़ी लाइटनिंग, एक बहुत बड़ा तूफान आया और, अ, थंडर स्टॉर्म यानी बिजली कड़की और इस कैथीड्रल पे आके गिरी और ये पूरी कैथीड्रल जल के भस्म राख हो गई ग्राउंड तक, यानी बिल्कुल ज़मीन पर तरेपट आ गई। Then thousands of people from all points of the compass like a giant procession of ants and together they began to rebuild the cathedral on its old side. फिर बहुत सारे लोग उमड़ के आ गए दुनिया के हर कोने से, जैसे चींटियां हर जगह से आ रही हैं, इतने सारे हजारों लोग आए और उन्होंने इस पूरी कैथीड्रल को फिर, फिर से अपनी सही जगह पे वैसा ऐसा बना के खड़ा किया।
They worked until the building was completed. उन्होंने तब तक काम किया उन लोगों ने जब तक ये पूरी बिल्डिंग कैथीड्रल बन के तैयार नहीं हुई। बड़े बड़े मास्टर बिल्डर्स आए, आर्टिस्ट आए, लेबर आए, क्लाउन्स यानी जोकर तक भी आए, नोबल मैन यानी बहुत सिद्धांत वाले लोग वो भी आए, प्रीस्ट पूरे पुजारी भी आए, बर्गर्स आए थे, बर्गर्स यानी सिटीजन्स, उस जगह के रहने वाले जितने लोग थे सब आ गए थे इस कैथीड्रल को बनाने के लिए। But they all remained anonymous and no one knows to this day who build the cathedral of Chartres. Chartres. तो ऑथर कहते हैं पर उन लोगों ने अपने नाम हमेशा अनोनिमस रखे यानी गुप्त रखे, कभी अपने नाम नहीं बताए इन लोगों ने कि हम लोग कौन है, कहाँ से आए और हमने इस कैथीड्रल को बना के इतना तैयार कर दिया फिर से वैसा का वैसा। और इस तरीके से आज तक किसी को नहीं पता कि कैथीड्रल ऑफ चार्ट्रेस किसने बना के दोबारा तैयार करके खड़ी करी। ठीक, इस कहानी से ऑथर का कहना यह है कि पुराने ज़माने में जितने भी आर्टिस्ट होते थे, जो बड़ी-बड़ी पेंटिंग्स बनाते थे, वो सब अपना नाम गुप्त रखते थे, बताते नहीं थे, और ऐसे ही डेथ हो जाती थी उनकी। इतने बड़े-बड़े मास्टरपीसेस बनाते थे वो लोग और उनके नाम गुप्त रहते थे। लेकिन आजकल के लोग क्या हो गए, तुमने हमारा चोरी किया, ये हमारी चीज़ है, ये मैंने बनाई। फिल्म इंडस्ट्री अब ऐसी हो गई है। Regardless of my own beliefs and my own doubts, which are unimportant to this connection, it is my opinion that art lost its basic creativity drive the moment it was separated from the worship. तो ऑथर कहते हैं कि मेरा अगर, मेरा जो ओपिनियन है वो ये है कि जो आर्ट है, जो इतनी अच्छी चीज़ बनाई, उसने अपनी आर्टिस्टिक वैल्यू उसी दिन खो दी जब उसको सेपरेट कर दिया गया वर्शिप से, यानी कि पूजा पाठ से। कैथीड्रल यानी चर्च जहाँ पे पूजा पाठ होती है, आपने एक अजीब सी एक स्टोरी लगाई, वो वापस बन गई, ये हुआ वो हुआ, इस चक्कर में वो आर्टिस्टिक चीज़ की आर्ट वैल्यू गिर गई क्योंकि आपने वर्शिप पूजा पाठ को उससे अलग कर दिया। भाई जिस जगह के लिए वो इंपॉर्टेंट थी पूजा पाठ के लिए, वो तो आज तक उसको कोई याद नहीं करता, लेकिन लाइटनिंग हो गई, इतने सारे लोगों ने फिर से बनाया, लोग ऐसे उससे याद रखते हैं। It severed an umbilical cord and now lives its own sterile life, generating and degenerating itself. Sterile का मतलब क्या होता है? फ्री, यानी फ्रीडम, खुले बिल्कुल फ्री के साथ। और अम्बिलिकल कॉर्ड क्या होती है? वो नाड़ी होती है जो एक न्यूबॉर्न बेबी के साथ उसकी नेवल से निकलती है, जिसको अलग कर दिया जाता है उसके बर्थ के कुछ दिन बाद। तो ऑथर कहते हैं कि जैसे एक अम्बिलिकल कॉर्ड को एक बच्चे से अलग कर दिया जाता है, फ्री कर दिया जाता है, उस तरीके से आपने आर्टिस्ट की का जो आर्ट है, जो उसकी आर्टिस्टिक वैल्यू है, उसको अलग कर दिया, अगर आपने वर्शिप को भी उससे अलग कर दिया। तो बेसिकली रिलीजन को, पूजा पाठ को आप अलग नहीं कर सकते उसकी आर्ट से, उसकी आर्टिस्टिक वैल्यू से। In former days, the artist remained unknown and his work was to the glory of God. Former यानी एंशिएंट, पुराने दिनों में, पहले के दिनों में जो आर्टिस्ट होता था, जो भी अपना काम करता था, वो अननोन रहता था, यानी अपनी पहचान किसी को नहीं बताता था, और जो भी उसका काम रहता था, जो भी वो चीज़ बनाता था, वो ग्लोरी ऑफ गॉड रहती थी, यानी use to describe something abstract of God's presence, यानी कि जैसे भगवान का प्रेजेंस सिर्फ आप फील कर सकते हो, आप भगवान को देख नहीं सकते, उसी तरह वो जो भी काम करता था वो भगवान के नाम पे कर देता था कि जो भी है डेडिकेटेड टू गॉड। जैसे आप भगवान को नहीं देख सकते वैसे आप इसके आर्टिस्ट को भी नहीं देख सकते। He lived and died without being more or less important than other artisans. तो ऑथर कहते हैं कि वो जीता था, इतना बढ़िया काम करता था और इतना बढ़िया काम करने के बाद अपना नाम गुप्त रखता था और ऐसे ही उसकी डेथ हो जाती थी बिना लोग उसको जाने और उसको फेमस करें। Eternal values, immortality and masterpiece were terms not applicable in his case. आज की दुनिया में जब एक आर्टिस्ट पेंटिंग बनाता है या एक बढ़िया सी पिक्चर बनती है तो हम बोलते हैं क्या इटर्नल वैल्यूज है इसमें, इमॉर्टैलिटी यानी ये चीज़ तो अमर है, ये पेंटिंग अमर रहेगी, मास्टरपीस, क्या मास्टरपीस बनाया। तो ये जो टर्म्स है ये आज की डेट में लोग यूज़ करते हैं जब वो आर्टिस्ट को जानते हैं। ये टर्म्स उस ज़माने में कभी इस्तेमाल ही नहीं होते थे क्योंकि वो लोग आर्टिस्ट को जानते ही नहीं थे कि कौन इसका ओरिजिनल आर्टिस्ट है। The ability to create was a gift. उन आर्टिस्ट की पहले ज़माने में जो उनकी क्रिएट करने की, कुछ बनाने की जो एबिलिटी थी वो एक गॉड गिफ्ट टाइप की चीज़ थी। In such a world flourished invulnerable assurance and natural humility. Flourished यानी कि डेवलप्ड। आज का जो वर्ल्ड है इतना डेवलप्ड है, अनवल्नरेबल है यानी कि इम्पॉसिबल टू हार्म, यानी इन सच अ वर्ल्ड यानी उस वर्ल्ड की, पुराने ज़माने के वर्ल्ड की ये लोग बात कर रहे हैं कि वो इतना डेवलप्ड था और वहाँ के लोग कभी किसी को हार्म नहीं कर सकते थे, ये इस चीज़ की वो लोग अश्योरेंस देते थे। एंड उनके अंदर नेचुरल ह्यूमिलिटी थी, यानी कि वो इस तरीके के लोग थे जिनको naturally they were blessed, they were blessed naturally. और उनकी पर्सनालिटी ऐसी होती थी कि वो लोग बहुत काम, बहुत क्वाइट लोग रहते थे और उनके अंदर रिस्पेक्ट फॉर अदर्स रहती थी, दूसरों के लिए मान सम्मान। तो इस तरीके के ज़माने के लोग और आर्टिस्ट उस वक्त होते थे जो कि आज की दुनिया से बहुत अलग है। Today, the individual has become the highest form and the greatest bane of artistic creation. Bane यानी कि समथिंग विच कॉजेज डेथ, जो किसी का, किसी की डेथ कर देता है। तो ऑथर कहते हैं कि आज की दुनिया में जो इंडिविजुअल जो लोग हो गए वो हाईएस्ट फॉर्म के हो गए, यानी कि हम सबसे बड़े और जो दूसरे लोग आर्टिस्टिक चीज़ें बना रहे हैं या जो अपनी कला दिखा रहे हैं उसका बेन कर रहे हैं, यानी कि उसका कत्ल कर रहे हैं, यानी या अपनी ही बनाई हुई चीज़ों का कत्ल कर रहे हैं, अपने आप को ज़्यादा बड़ा कि हमने बनाया, आपकी बनाई हुई चीज़ को बड़ा बनाओ ना, खुद को क्यों बना रहे हो आप, आप अपनी आर्ट की वैल्यू घटा रहे हो इस तरीके की, अपने आप को ज़्यादा ऊपर उठा के। The smallest wound or pain of the ego is ex- examined under a microscope as if it were, if it were of ex- eternal importance. The smallest wound, छोटी सी भी चोट या छोटी सी अगर कोई पेन या कोई तकलीफ किसी इंसान को हो रही है तो लोग उसका इतना हवा बना रहे हैं कि मतलब जैसे कि माइक्रोस्कोप में डाल के एकदम बाल की खाल निकाल रहे हैं और मतलब बिल्कुल जैसे कि अपने आप को, खुद को लोगों ने एटर्नल इंपॉर्टेंस दे दी है कि हम सबसे ऊपर, हमारा सबसे highest form.
The artist considers his isolation, his subjectivity, his individualism almost holy. आज के ज़माने के जो आर्टिस्ट हैं वो अपना आइसोलेशन यानी अकेलापन कि हम जो काम करेंगे अकेलेपन में करें, कोई चोरी ना कर ले, कोई देखे ना। सब्जेक्टिविटी, जिस सब्जेक्ट पे, जिस टॉपिक पे वो अपनी, अपना आर्ट बना रहे हैं, हिज इंडिविजुअलिज्म, उसकी इंडिविजुअल, इंडिविजुअलिज्म कि मैं एक इंडिविजुअल हूँ, मेरी एक सेपरेट आइडेंटिटी है, पर्सनालिटी है, इन सब चीज़ों को आर्टिस्ट ने आज के डेट में होली बना लिया है, जैसे कि सेक्रेड, जैसे कि कोई पूजनीय चीज़ बना ली है, बहुत हवा बना दिया है। Thus, we finally gather in one large pen where we stand and bleat about our loneliness without listening to each other and without realizing that we are smothering each other to death. Pen यानी कि क्या? केज, यानी कि एक पेन इस, उस पिंजरे को बोलते हैं जिसमें पिग्स और जंगली मतलब जानवरों को रखा जाता है एक फार्म में, ठीक है। ब्लीट यानी कि क्राई लाइक अ शीप, जब शीप या गोट्स जब रोती हैं, आवाज निकालती हैं, तो उनकी आवाज को ब्लीट कहते हैं। स्मॉदरिंग यानी कि सफोकेटिंग, किसी को घुटन देना, घुटन होती है ना सफोकेशन वो। तो ऑथर कहते हैं कि अब तो ऐसा लगने लगा है कि हम सब एक बड़े से पिंजरे में हैं जिसमें हम सिर्फ खड़े हैं और रो ही रो रहे हैं अपने अकेलेपन का, अपने लोनलीनेस के बारे में, एंड दूसरों की सुन ही नहीं रहे, we are not listening to each other, और ये रियलाइज ही नहीं कर रहे कि हम सिर्फ अपना अपना रोना गाना कर रहे हैं, दूसरे की सुन ही नहीं रहे, उसको इंपॉर्टेंस नहीं दे रहे, और इसमें हम ये भूल जा रहे हैं, रियलाइज ही नहीं कर पा रहे कि हम एक दूसरे को स्मॉदर कर रहे हैं, यानी कि सफोकेट कर रहे हैं टुवर्ड्स डेथ, यानी घुटन महसूस कर रहे हैं दूसरे वालों के लिए, क्रिएट कर रहे हैं। The individualist stare into each other's eyes and yet deny the existence of each other. आज के लोग ये बोलते हैं कि हम इंडिविजुअल हैं, हम अपने पर्सनल इंडिविजुअलिटी हमारी सेपरेट आइडेंटिटी है। ऐसा लगता है वो एक दूसरे की आंखों में देखते हैं और फिर भी डिनाई करते हैं कि आप तो एग्जिस्ट ही नहीं करते, बस जो है मैं हूँ। We walk in circles so limited by our anxieties that we no longer distinguish between true and false, between the gangster's whim and the purest ideal. तो ऑथर कहते हैं कि हम लोग बस एक सर्कल में, एक जहरीले विशियस सर्कल में घूम रहे हैं अपनी एंजाइटीज लिए, यानी अपनी वरीज, अपनी टेंशन्स लिए बस घूम रहे हैं। और अब हम इस सिचुएशन पे आ गए कि हम आइडेंटिफाई नहीं कर रहे हैं, डिस्टिंग्विश ही नहीं कर पा रहे हैं, डिफरेंस नहीं बता पा रहे हैं कि what is true and what is false, क्या सही है क्या गलत है। गैंगस्टर्स विम, एक मर्डरर की विम, विम यानी जिद, और प्योरेस्ट आइडियल यानी कि एक आइडियल इंसान, एक बिल्कुल ऐसा इंसान जो बिल्कुल प्योर है, बिल्कुल सही है, इन दोनों में हम आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे कि आप एक प्योर सोल हो या एक जिद के बेसिस पे, जैसे गैंगस्टर की जिद कैसे होती है वैसे जिद के बेसिस पे हर चीज़ कर रहे हो। बेसिकली फॉल्स चीज़ है ये और ये एक ट्रू चीज़ है, तो सही एंड गलत, गलत एंड सही। तो बेसिकली ऑथर के कहने का मतलब है हम ये आइडेंटिफाई ही नहीं कर पा रहे कि क्या चीज़ हमारे लिए गलत है क्या सही है। We are not able to identify anything. Okay, Thus, if I'm asked what I would like the general purpose of my films to be, I would reply that I want to be one of the artists in the cathedral of the Great Plain. तो ऑथर पूछते हैं कि अगर कोई मुझसे पूछे general purpose of my life की, मेरे लाइफ के बारे में और मेरी फिल्म्स के बारे में, तो मैं उनको यही बोलूँगा कि मुझे वो आर्टिस्ट बनना है जो वो कैथीड्रल के आर्टिस्ट थे ग्रेट प्लेन में, यानी जिन्हों, जिन लोगों ने वो कैथीड्रल बना दिया, इतनी बड़ी चर्च बना के खड़ी कर दी और उनका नाम आज तक अनोनिमस रहे, किसी को नहीं पता। तो मुझे उस तरीके का आर्टिस्ट बनना है कि अरे किसने पिक्चर बना दी, इंसान नहीं पता पर क्या तो पिक्चर बनाई है, इस तरीके का मुझे आर्टिस्ट बनना है। I want to make a dragon's head, an angel, a devil or perhaps a saint out of stone. तो जैसे पुराने ज़माने में जो वो पुराना आर्ट नहीं रहता है फॉरेन कल्चर में कि ड्रैगन बनाते हैं, फिर उसकी आँख, फिर एंजल अच्छा इंसान बनाते हैं, या डेविल बनाते हैं, या एक सेंट या कोई संत इंसान ही बना दिया, ये सब पत्थरों का मुझे बनाना है, ये सब मुझे बनाना है, ऐसा कुछ आर्टिस्ट मुझे बनना है। It does not matter which, it is the sense of satisfaction that counts. तो ऑथर कहते हैं कि क्या बनाना है इससे मतलब नहीं, पर जो सेटिस्फैक्शन, जो मुझे अच्छा लगेगा ये सब करने के बाद, वो मैटर करता है, वो काउंट करता है। Regardless of whether I believe or not, whether I am a Christian or not, I would play my part in the collective building of the cathedral. तो ऑथर कहते हैं मुझे एक ऐसी पिक्चर बनानी है जिसमें मैं कहीं का भी आर्ट फॉर्म लाके उसमें दिखा सकता हूँ। डजेंट मैटर कि मैं क्रिश्चियन हूँ कि नहीं हूँ, या किसी किसी भी आर्ट का बिलोंग करता हूँ कि नहीं हूँ, बस बात इतनी है कि मेरा जो रोल है वो collective building of the cathedral में रहेगा, यानी कि पूरी पिक्चर के collective making of the film में रहेगा। तो कैथीड्रल का बेसिकली यहाँ पे कंपेयर करा गया है फिल्म से कि पूरी कैथीड्रल जैसे बन के खड़ी हो गई वैसे पूरी पिक्चर बन के खड़ी हो जाए। बस बात यह है कि मुझे इसमें खुशी मिलनी चाहिए, सेटिस्फैक्शन मिलनी चाहिए, भले मेरा नाम आए या ना आए। So this was all about the part 1 of this video. मैंने इस वीडियो को 2 पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है और यहाँ पे मैं अपना पार्ट 1 खत्म करती हूँ एंड जल्द ही आपके सामने वीडियो एक और प्रेजेंट करूंगी जिसमें आगे का चैप्टर कंटिन्यूड होगा and that will be my video number 2, part 2 of this video. Okay, so तब तक के लिए bye bye and stay safe.